Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और history की अपनी सीरीज में आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं। आज हम समझेंगे russian revolution को। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस को नहीं देखा है, so make sure they watch all those previous sessions. StudyIQ के चैनल पर अगर आप जाएंगे तो आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। Make sure you watch all those previous sessions, क्योंकि आज का russian revolution अगर आपको ठीक से समझना है, सो इससे जस्ट पहले जो हमने वर्ल्ड वॉर वन की पूरी सीरीज जो है वो कवर करी है, और उससे पहले इंपीरियलिज्म, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, वो सारे कॉन्सेप्ट्स आपको जोड़ते हुए आना पड़ेगा, उन सभी को कनेक्ट करना पड़ेगा, तभी russian revolution को आप बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे। और आप तभी समझ पाएंगे मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी को, आपको तभी समझ आएगा कि किस तरह हम ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स तो इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन हमारा मेन एम्फेसिस है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर, ताकि किसी भी एग्जामिनेशन में अगर आप बैठें तो एग्जामिनर आपको स्टंप ना कर सके। So make sure you watch all those previous sessions. Sessions StudyIQ के चैनल पर जाएंगे, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या यूट्यूब के सर्च बार पर अगर आप सिंपली मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान, तो प्लेलिस्ट वहां पर भी अवेलेबल हो जाएगी आपको study iq की, राइट। उसके अलावा जो सेशंस में मैंने सवाल पूछे हैं उनके जवाब आप मुझे कमेंट के माध्यम से तो देंगे ही, उसके अलावा आप मुझे फीडबैक जरूर प्रोवाइड करेंगे कि आपको सेशन अच्छा लगा, बुरा लगा, क्या बात अच्छी लगी, क्या बात बुरी लगी। आपका फीडबैक कमेंट के माध्यम से जो मुझे मिलेगा वो बहुत नेसेसरी है मेरे लिए और हमारी पूरी टीम के लिए in fact, right. So make sure you provide us with your precious feedback. So शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो जैसे कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमें एक इंट्रोडक्शन से शुरू करना है russian revolution के, राइट। सो अगर आपने वर्ल्ड वॉर वन के ना सभी सारी जितने मैंने पांच पार्ट पे पांच पार्ट्स में वर्ल्ड वॉर वन को कंप्लीट कराया, अगर आपने थॉरली उसको समझा है तो मैंने उसमें बताया कि किस तरह russia के जार निकोलस सेकंड, जर्मनी के कैसर विलियम या विल्हेम सेकंड और ब्रिटेन के शासक जॉर्ज फिफ्थ और उनकी पार्लियामेंट मिलकर जो है वो युद्ध में ये सब पार्टियां उतरी। ये तीनों का नाम मैंने क्यों लिया, क्योंकि ये तीनों जो हैं वो कजन्स हैं आपस में, राइट। उसके अलावा मैंने आपको वर्ल्ड वॉर में डिटेल में समझाया था कि किस तरह सेंट्रल शक्तियों का एलाइड शक्तियों से युद्ध चला और russia की उसमें क्या भूमिका थी, Germany, Austria, Hungary, Bulgaria, Ottoman Empire की उसमें क्या भूमिका थी, उसके अलावा सर्बिया, ऑस्ट्रिया, सर्बिया और ऑस्ट्रिया हंगरी का क्या डिस्प्यूट है, इटली बाद में क्यों जुड़ा, फ्रांस और ब्रिटेन एक साथ जो है वो उन्होंने मोर्चा खोला किसके खिलाफ, जर्मनी के खिलाफ, जर्मनी ने बेल्जियम को इन्वेड किया। तो ये सारी चीज़ें वर्ल्ड वॉर की हम बेहतरीन तरीके से समझ चुके हैं। हमें ये भी समझ आया था कि यूएस जो है वो युद्ध में उतरा। सो ये सारे पॉइंट्स को हम थॉरली कवर कर चुके हैं। अगर आपने वर्ल्ड वॉर वन नहीं पढ़ा है, सो पांच सेशंस की एक पूरी सीरीज है वर्ल्ड वॉर वन की, मेक श्योर आप उसे फॉलो करें और बिल्कुल बारीकियां जो है वो समझें वर्ल्ड वॉर वन की, ठीक है। लेकिन आज हमें russian revolution समझना है। वर्ल्ड वॉर वन के साथ russian revolution किस तरह जुड़ा है, क्योंकि russia में रेवोल्यूशन आने के बाद और russia की जारिस्ट जो सरकार है उसके गिरने के बाद कुछ समय बाद जो है वो russia ने अपने आप को विश्व युद्ध से अलग कर लिया। सो russian revolution का वर्ल्ड वॉर वन पे ये इंपैक्ट है कि russia जो है वो russian revolution की वजह से वर्ल्ड वॉर वन से अलग हुआ, ठीक है। सो आज हमें बेसिकली ये समझना है कि ऐसे, क्योंकि आज का जो हमारा इंट्रोडक्टरी सेशन है, आज हमें ये समझना है कि बैकग्राउंड क्या है russian revolution का, और जो कल सेकंड पार्ट जो आएगा उसमें मैं आपको एक्चुअल रेवोल्यूशन की घटनाओं को समझाऊंगा। आज हम केवल एक बैकग्राउंड प्रिपेयर कर रहे हैं russian revolution का। So part one will cover your background of Russian Revolution, और इसके बाद जो सेकंड पार्ट आएगा russian revolution का उसमें मैं आपको the actual two phase of revolution समझाऊंगा क्या रही, ठीक है। सो, वैसे तो russian revolution की तीन फेज भी कई जगहों पर डॉक्यूमेंट की गई है कि 1905, फिर 1917 की एक बार फरवरी मार्च वाला फेज और अक्टूबर नवंबर वाला फेज, ठीक है। ये तीन फेजेस में russian revolution को कहा जाता है। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ इतिहासकारों ने डॉक्यूमेंट किया है कि जो russian revolution है वो 1917 का ही है, ठीक है। जो 1905 वाली जो रशियन रेवोल्यूशन, 1905 में जो रेवोल्यूशनरी घटनाएं हुई हैं उनको 1917 की घटनाओं के साथ जोड़ने का काम जो है वो कम्युनिस्ट लोगों ने किया है, ठीक है। सो खैर आज जितने भी पॉइंट ऑफ व्यूज हैं उन सभी पॉइंट ऑफ व्यूज को हम समझते हुए चलेंगे, उन सभी पॉइंट ऑफ व्यूज को हम लेकर चलेंगे, ठीक है, ताकि आपकी एक गहरी समझ बने russian revolution के साथ। सो अगर आपने पिछले सेशंस मेरे साथ फॉलो किए हैं सो डेफिनेटली आप भी एक्साइटेड होंगे मेरे ही तरह। जितना मैं पढ़ाने के लिए एक्साइटेड हूँ आपको, उतना आप पढ़ने के लिए भी हूँ। मेरी इच्छा यही रहती है आपका इंटरेस्ट जो है वो बना रहे, मेक श्योर कि आप नोट्स बनाते रहें और रिविजन जो है वो हमेशा करते रहिएगा, ठीक है। सो russian revolution 1917 से पहले 1905 के आसपास की जो घटनाएं हैं हमें उन्हें समझना है। सो 1905 के आसपास की क्या मेजर पॉलिटिकल जो है वो घटना घटी है russia में? सो आपके पास जवा-, जवाब होना चाहिए रसो जापानीज वॉर। russia और जापान की 1904-1905 का जो युद्ध है जिसमें जापान ने russia को पछाड़ा है, उससे जो जारिस्ट पूरी जो सरकार है उसकी कमजोरियां झलक आई, ठीक है। सो आज इन सभी चीजों पे हम डिस्कस करेंगे। सो आइए मैं ज्यादा समय आपका ना लेते हुए डायरेक्ट जो है वो अपना टॉपिक शुरू करते हैं। हम इन टॉप इन पॉइंट्स के माध्यम से ही हम अपना introduction as well as background सारी चीजें तैयार करते हैं, क्योंकि अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं मेरे सेशंस को, सो काफी सारी चीजें जो मैं आज आपको बना, बताने जा रहा हूं उनके साथ आप बहुत आराम से रिलेट कर लेंगे। या अगर आपने पहले भी वर्ल्ड history को पढ़ा है तो भी आप रिलेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बिल्कुल फ्रेश स्टूडेंट हैं, पहली बार मेरी वीडियो पर आए हैं, या अगर आप पहली बार ही russian revolution को पढ़ रहे हैं, या अगर आपने पहले से पहले कभी डीपली russian revolution को नहीं पढ़ा है, सो मैं यही रेकमेंड करूंगा कि आप पिछले सेशंस को ज़रूर देखें। और अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं ना तो आप मन में ये बात जानते हैं कि मैं बिल्कुल सही रेकमेंड कर रहा हूँ। अगर आप मेरे सेशंस को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं ना, तो आप एक नए स्टूडेंट को यही कहेंगे कि भैया मान जाओ सर की बात, पिछले सेशन जरूर देखो, तभी मजा आएगा पढ़ने में, है ना। तभी मैं बार बार जोर डालता हूं उस बात पर। नाउ शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन। पहला पॉइंट देखिएगा, before the Russian Revolution took place in 1917, Russia was ruled by a powerful monarch called Tsar Nicholas second. अब सबसे ये जो पहली लाइन है, इससे हमें क्या-क्या पता चलता है। देखिए यहां पर ना बच्चों का एक ऑब्जेक्शन आता है कि सर सेंटेंसेस के माध्यम से क्यों पढ़ाते हैं। देखो सेंटेंसेस के माध्यम से पढ़ाने का मेरा मतलब ये रहता है कि आपको ये पता चल जाए कि सेंटेंस लिखे कैसे जाते हैं, आंसर राइटिंग में मदद आएगा, मदद करेगी, राइट। और व्याख्या करनी सीखेंगे आप, किसी सेंटेंस की व्याख्या करना, तभी आप किताबों में क्या लिखा है वो समझ पाएंगे बेहतरीन तरीके से, राइट। बहुत सारे फायदे होते हैं इस तरह के, मतलब मैं और भी कई सारे तरीके यूज कर सकता था, मैं आपको केवल पॉइंट दर पॉइंट और ट्राइंगल्स और स्क्वायर्स और समझ रहे हैं फ्लो चार्ट्स वगैरह ये सब बनाकर भी पढ़ा सकता हूँ, लेकिन मैंने अडॉप्ट किया है पढ़ाने का तरीका स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट, क्योंकि वर्ड बाय वर्ड जब मैं आपको समझाऊंगा बहुत सारी गुत्थियां खुलती हैं उससे, ठीक है। सो ये तरीका थोड़ा पुराना है लेकिन सबसे ज़्यादा कारगर है मेरी समझ से। ऑनलाइन पढ़ाने में तो सबसे ज़्यादा कारगर यही तरीका है, ठीक है। खैर पहला पॉइंट देखिएगा ना, before the Russian Revolution took place in 1917, Russia was ruled by a powerful monarch called Tsar Nicholas second, ठीक है। सो इस एक स्टेटमेंट से पता क्या चल रहा है, before the Russian Revolution Russia was ruled by a powerful monarch Nicholas second. That mean after the Russian Revolution ऐसा कुछ हुआ कि निकोलस सेकंड शक्ति में या मोनार्क शक्ति में नहीं रहा। देख रहे हैं किस तरह इस सेंटेंस को फॉर्म किया गया है। इस एक ही सेंटेंस में बगैर कहे ये बात क्लियर कर दी गई कि russian revolution के बाद मोनार्की खत्म हो गई। क्या यहां पर ऐसा लिखा है कि मोनार्की खत्म हो गई? नहीं लिखा ना, लेकिन इस सेंटेंस से पता यह चल रहा है कि मोनार्की खत्म हो गई। ये जो, ये जो स्किल है लिखने की, आंसर राइटिंग की, ये आपको डेवलप करनी है। ये जो आंसर राइटिंग की स्किल है कि आप कहना एक ही सेंटेंस में कई सारे आपके मतलब निकल आए, जिससे आपको वर्ड लिमिट में आने में जो है वो सहायता मिलेगी। आपको अपनी जितनी भी आपकी बात, जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, जो भी आपका किसी सवाल का आंसर है, उसको आप 150 शब्दों में, 200 शब्दों में या जो भी प्रिस्क्राइब्ड लेंथ है उसमें आप लिख सकें, राइट। सो ये जो सेंटेंसेस मैंने आपको दिए हैं ना थ्रू आउट, इनको थॉरली समझिए, बहुत बारीकी से समझना पड़ेगा आपको, ठीक है। सो पहला ही सेंटेंस देखिए क्या है, before the Russian Revolution took place in 1917, Russia was ruled by a powerful monarch called Tsar Nicholas second, ठीक है। सो जार निकोलस सेकंड को हम भली भांति जानते हैं। नेक्स्ट चीज, the Tsar had total power in Russia. Next statement में पता चलता है कि जार की जो अथॉरिटी है वो टोटलिटेरियन है, जार जो है वो एक ऑटोक्रेट है, दैट मींस सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी है, और जार के पास शक्ति है किस चीज की, एग्जीक्यूशनरी, जुडिशरी, लेजिस्लेशन, तीनों जो है वो किसके पास है, द जो तीनों शक्तियां हैं ये वेस्टेड है जार के पास, ठीक है।
He commanded the army, owned much of the land and even controlled the church. Between 1904 and 1917, Russia faced a series of crises. These events showed the Tsar's weaknesses and paved the way for revolution. In the late 1800s, Russia and Japan were imperialist powers. They both competed for control of Korea and Manchuria. For several weeks, Russia and Japan attempted to solve their dispute diplomatically. Finally, the two nations were involved in a war in 1904. The war began when the Japanese, without warning, launched the naval attack against the Russians at Port Arthur. So इन सारे पॉइंट से हमें क्या पता चलता है? सबसे पहली चीज हमने एस्टेब्लिश करी कि russia में एक ऑटोक्रेटिक जो है वो मोनार्क बैठा है, जार निकोलस सेकंड। जार निकोलस सेकंड का कंट्रोल मिलिट्री पर भी है, ज्यादातर russia का लैंड भी उसके कंट्रोल में है और चर्च भी जार के कंट्रोल में है, ठीक है। उसके अलावा एग्जीक्यूशनरी, लेजिस्लेटिव और जुडिशरी तो जार के कहने पर चल ही रहा है, ठीक है। अब जार की जो ये सरकार है ये ज़्यादा जो है वो पॉपुलर और मजबूत नहीं है, भले ही सभी शक्तियां जार के पास हों। इस, इसका मतलब ये नहीं है कि जार काबिल होगा, जार जो है वो बेशक काबिल भी हो, लेकिन russia जैसा इतना भीमकाय राष्ट्र जिसकी समस्याएं भी बहुत भीमकाय हैं, उनको जोड़कर रखने के लिए एक बहुत बारीक महीन ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम की आवश्यकता है, जो कि जार के पास नहीं है। क्योंकि भले ही आपकी अथॉरिटी कितनी भी सेंट्रलाइज्ड हो, लेकिन विदाउट अ एफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी आप उस इतने बड़े एक्सटेंट को, क्योंकि सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी होने का फायदा तब है जब आपका, जब आप एक फ्यूडल लॉर्ड हो, छोटा सा रीजन हो आपके कंट्रोल में, राइट। लेकिन russia जैसा बड़ा देश चलाने के लिए आपको जो है वो डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा अथॉरिटी का, राइट। आपको ब्यूरोक्रेटिक शक्तियां जो है वो थोड़ी बांटनी पड़ेंगी, जो कि जार करने को तैयार नहीं था, क्योंकि जार को पता था कि ये जो देश मैंने इतना बड़ा एक्वायर किया है ये छूट जाएगा हाथ से, जो साइबेरिया वाला रीजन है वो कभी भी रिवॉल्ट कर सकता है, और उसी साइड या जो यानी कि जो ईस्टर्न रीजन है, जो साइबेरियन वाला रीजन है, वहां पर जापान भी एक इंपीरियलिस्टिक शक्ति के रूप में उभर कर आ रहा है, और जापान भी चाहता है कि कोरिया, मंचूरिया और russia वाला रीजन उसको मिल जाए, साइबेरिया, सदर्न साइबेरिया वाला या साउथ ईस्टर्न साइबेरिया वाला रीजन, राइट। सो russia के सामने समस्या क्या है कि एक तो इतने भीमकाय देश के एडमिनिस्ट्रेशन को सुचारू रखना, और दूसरा बाहरी एज वेल एज आंतरिक खतरों को बैलेंस करना। बाहरी खतरा जापान और आंतरिक खतरा जो नई अंदर यानी कि russia के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज डेवलप हो रही हैं, जिनका एम्बिशन है जारिस्ट रजीम को खत्म करके एक अपने, अब उनका अपना अपना एजेंडा है, कुछ चाहते हैं डेमोक्रेटिक सरकार आ जाए, कुछ चाहते हैं कि मिलिट्री एरिस्टोक्रेसी आ जाए, ठीक है, वो अलग अलग एजेंडाज हैं, लेकिन जारिस्ट रिजीम को खत्म कर रहा है। That means internal as well as external threats tsar के ऊपर है। इससे जो जार का रिजीम है वो वीक हो जाता है।
लेकिन जब जापान ने russia को हरा दिया तो वो वीकनेस हो गई जाहिर। वो वीकनेस जो है वो पूरी दुनिया को पता चल गया, पूरे यूरोप को पता चल गया कि जापान जो कि अभी रिसेंटली 50-60 सालों तक तो मेडिवल टाइम्स में ही जी रहा था, अभी रिसेंटली 50-60 सालों तक तो वो बोज एंड एरोज को यूज कर रहे थे, उन्होंने मिलिटराइज्ड, मतलब उनसे रिलेटिवली बड़ी शक्ति मिलिट्री है जो russia, राइट, जापान से रिलेटिवली बड़ी शक्ति है russia. और जापान का फर्स्ट हैंड कांटेक्ट है किसके साथ? इंडस्ट्रियलाइज्ड यूरोपियन नेशंस के साथ। उसने russia को हरा दिया जो कि क्लेम करता है कि हम यूरोपियन हैं, और एक एशियन शक्ति से हार गया russia. और यूरोपियंस जो है वो अभी तक यही क्लेम करते आ रहे हैं कि एशिया जो है वो हमसे, आप जो है वो नीचे हैं, हमसे तुच्छ हैं, आप तो, आप तो सिविलाइज्ड ही नहीं, आप तो इंडस्ट्रियलाइज्ड ही नहीं है, आपको मॉडर्नाइज करने का बीड़ा हमारे हाथ में है। और एशियंस जो है वो आप हमसे कमज़ोर रेस हैं। अंग्रेजों, अंग्रेजों ने या यूरोपियंस ने तो ये घोषित कर रखा है। और यहाँ पर एक एशियाटिक कंट्री ने russia जैसे बड़े देश को हरा दिया। तो ये जारिस्ट रिजीम के जो उनका जो स्वाभिमान है उस पर एक बहुत बड़ा धक्का था। और ये जग जाहिर थी बात, सबको पता चल गया, जितने भी पॉलिटिकल प्रेशर ग्रुप्स russia में थे उनको बहाना मिल गया अपनी जनता को, जिसकी मेजॉरिटी पीजेंट्स और वर्किंग क्लास है, उनको जारिस्ट रिजीम के खिलाफ जो है वो उठ खड़ा होने के लिए, मोटिवेट करने के लिए। ठीक है, सो आई होप ये बेसिक फंडा आपको समझ आया होगा। तो इन्हीं सारे पॉइंट्स में यही बातें लिखी हैं, कोरिया और मंचूरिया। ठीक है, अब जापान और russia ने पहले डिस्प्यूट को डिप्लोमेटिकली सॉल्व करने की कोशिश करी, क्योंकि, क्योंकि russia भले ही बड़ा देश हो, लेकिन russia में जो मॉडर्नाइजेशन है वो वेस्टर्न russia, यानी कि, uh, not yes western Russia वाला पार्ट, यानी कि जो वेस्टर्न russia होगा वो ईस्टर्न यूरोप होगा, है ना। सो दैट मीन्स जो लातविया, एस्टोनिया, लिथुआनिया, पोलैंड वाला जो रीजन है, फिनलैंड वाला जो रीजन है, ये यूरोप का लग रहा है, ये russia का लग रहा है यूरोप से, राइट। और यूरोपियन शक्तियां जैसे कि प्रूशिया हो गया, फ्रांस है, ब्रिटेन है, डेनमार्क है, जो अपने आप को क्या कर रहे हैं, इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनराइज कर रहे हैं अपने आप को। वहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन सबसे पहले ब्रिटेन में और फिर वहां से दाखिल होता है यूरोप में। सो russia को भी वो इंडस्ट्रियल अप्रोच चाहिए। और russia के ये जो सीमांत, यानी कि जो russia के वेस्टर्न बाउंड्री पे जो ये शहर है, जो धीरे धीरे राष्ट्रों में डेवलप हुए, ये क्या हुए, सबसे पहले इंडस्ट्रियली डेवलप हुए। यहाँ पर इंडस्ट्रीज लगी, इकॉनमी रिजेनोवेट हुई यहाँ की। मॉस्को तक जो है वो इंडस्ट्रीज वगैरह पहुंची, नीचे कॉकस तक बड़े लेवल पर इंडस्ट्री नहीं पहुंची लेकिन डेवलपमेंट पहुंचा। लेकिन जो ईस्टर्न पार्ट है, जो सेंट्रल साइबेरिया है और जो ईस्टर्न साइबेरियन रीजन है, वो अभी तक वहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं पहुंचा है, राइट। वो लोग अभी भी कई जगहों पर तो ट्राइबल कल्चर ही चल रहा है, ठीक है। और मैं बात कर रहा हूं ट्वेंटियथ सेंचुरी की, ठीक है। सो दैट मीन्स russia का एज स्ट्रॉन्ग एज, जैसा russia का स्ट्रॉन्ग होल्ड वेस्टर्न russia में है, ऐसा ईस्टर्न russia में नहीं है।
Political as well as industrial military economical stronghold नहीं है। लेकिन जापान को हराना ज़रूरी है क्योंकि चाइना से जो लगता हुआ एरिया है उसको थोड़ा सा russia ने अपने कंट्रोल में रखा हुआ है, क्योंकि जो मंचूरिया कोरिया वाला रीजन है ये russia को पोर्ट्स प्रोवाइड करते हैं कहां पर ट्रेड करने के लिए, साउथ ईस्ट एशिया में। सो russia के लिए ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, मैंने आपको इतने मैप्स दिखाए हैं, वो इसलिए दिखाए हैं ताकि आपके दिमाग में वो फोटोग्राफिक मेमोरी क्रिएट हो जाए, ताकि जब मैं मंचूरिया, साउथ कोरिया या कोरियन पेनिनसुला की बात करूं तो आपको तुरंत जो है वो दिमाग में दिख जाना चाहिए कि जापान है, बीच में कोरियन पेनिनसुला है, मंचूरिया वाला रीजन है, कोस्ट लाइन अवेलेबल है साउथ ईस्ट एशिया में ट्रेड करने के लिए। ठीक है, वही कोस्ट लाइन जो है वो जापान को चाहिए ताकि मेनलैंड चाइना के साथ जापान जो है वो ट्रेड कर सके, वही कोस्ट लाइन russia को चाहिए ताकि मेनलैंड चाइना, मेनलैंड जापान और एज वेल एज जो साउथ ईस्ट एशिया के आर्किपेलागोस है उनके साथ russia जो है वो ट्रेड एस्टेब्लिश कर सके कर सके। सो ये russia और जापान का डिस्प्यूट है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। आगे बढ़ते हैं। सो बेसिकली जब जापान ने अटैक किया ना russia पे, तो russia जो है वो ईस्टर्न साइबेरियन वाले रीजन में कमजोर था। russia ने अपनी सेनाओं को मोबिलाइज किया, russia ने एक्चुअली नेवी भेजी। देखिए मैंने बोला ना कि जापान ने ब्रिटेन से सीखा, ब्रिटेन ने भारत में अपनी नेवी के दम पर जो है वो दबदबा कायम किया है। ठीक है, ब्रिटेन ने जब पहले जो ईस्ट इंडिया कंपनी के मुलाजिमों को मुगल कोर्ट भेजा था, तो वहां पर जाकर जब राजा की तरफ से जब कोई एक मतलब राजा की तरफ से जब एम्बेसडर मुगल कोर्ट आया था ना, तो उसने मुगल बादशाह को क्लियर धमकी दी थी। आप मुझे बताएंगे वो व्यक्ति कौन था जो, और ब्रिटेन का शासक भी कौन था, और वो ब्रिटेन के शासक का जो एम्बेसडर आया था मुगल कोर्ट में, किस मुगल बादशाह के कोर्ट में आया था, किस साल में आया था। उसने मुगल बादशाह को बहुत प्यारे प्यार से ये धमकी दी थी कि भले ही आप ज़मीन पे कितने भी मजबूत हों, लेकिन समंदर में अगर आपको अरब के साथ व्यापार करना है तो पुर्तगाली डाकुओं से हम ही आपको बचाएंगे, और उसके अलावा हम ही आपको जो है वो अलाउ करेंगे ट्रेड करने के लिए, क्योंकि सी रूट पे हमारा कंट्रोल है। सो ब्रिटेन ने नेवी को स्ट्रांग किया, थल सेना इतनी स्ट्रांग नहीं थी ब्रिटेन की। ब्रिटेन जो है वो ज़मीन पर अपनी डिप्लोमेसी के भरोसे जीतता था, लेकिन नेवी का जोर वो बनाए रखता था ताकि ट्रेड पर उनका कंट्रोल रहे। वही सेम चीज जापान ने यूज करी। जापान ने क्योंकि सीखा ना, मैंने आपको बताया था ना, जापान के एम्परर ने भेजा था डेलीगेशन को कि सीख के आओ क्या हो रहा है। सो जापान ने ये चीज सीखी कि नेवी के दम पर लड़ा जाए और मेन लैंड पर डिप्लोमेसी का यूज किया जाए। ठीक है, सो दैट मीन्स russia को वो जमीन पर उन्होंने एंगेज नहीं किया, उन्होंने सी वॉरफेयर में एंगेज किया, और russia की जो पैसिफिक फ्लीट है उसको जो है वो पूरी तरह से उन्होंने ध्वस्त किया। इनफैक्ट russia की लगभग पूरी जो है वो नेवी नष्ट कर दी रसो जापानीज वॉर में जापान ने। इससे russia की जो इमेज है उस पर धक्का पहुँचा बहुत, ठीक है। और वीकनेस नजर आई किसकी, जारिस रिजीम की। आगे देखिए नेक्स्ट आएगा। अब बात करते हैं 1905 की रेवोल्यूशन की, ठीक है। Now on January 22nd 1905 about 200,000 workers and their families approached the Tsar's Winter Palace in Saint Petersburg. अब देखिए मैंने आपको बताया था ना, पीटर वन ने कैपिटल मॉस्को से उठाकर सेंट पीटर्सबर्ग में बिठाई, जो कि जहाँ से उसे क्या मिलता है, बाल्टिक सी में कोस्ट लाइन मिलती है, ताकि जो इंटरनेशनल ट्रेड चल रहा है उसमें russia जो है वो पार्टिसिपेट कर सके, क्योंकि मॉस्को मेनलैंड के बीचों बीच थी कैपिटल और मॉस्को से इंटरनेशनल ट्रेड को हैंडल नहीं किया जा सकता था, ठीक है। सो सेंट पीटर्सबर्ग में विंटर पैलेस था जार का, वहाँ पर लगभग 2 लाख वर्कर्स और उनकी फैमिलीज पहुँचे 22 जनवरी 1905। क्यों पहुँचे होंगे? देखिए अब जार को क्या करना है, जार को russia को एक इंपीरियलिस्टिक शक्ति बनाना है। इंपीरियलिस्टिक शक्ति बनाने के लिए, यानी कि जार के आगे होड़ है ना, जार के कजन विल्हेम सेकंड के पास जर्मनी बहुत स्ट्रांग है, जार का दूसरा कजन जॉर्ज फिफ्थ, बाद में आएगा जॉर्ज फिफ्थ, लेकिन यानी कि जो ब्रिटेन है उसकी वो शक्ति तो बहुत समय से बहुत ज़्यादा मतलब डेवलप्ड है ब्रिटेन तो। सो russia को भी अपने आप को उसी तरह से इंडस्ट्रियलाइज करना था। सो russia को अगर इंडस्ट्रियलाइज करना है और अगर russia को भी अपने आप को मर्केंटाइल पॉलिसी पर झोंकना है, सो क्या करना होगा, एक्सपोर्ट बढ़ाना पड़ेगा, इंपोर्ट घटाना पड़ेगा। उसके लिए प्रोडक्शन बढ़ानी पड़ेगी। प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए मजदूरों को, यानी कि इनपुट कम से कम आउटपुट ज़्यादा से ज़्यादा, दैट मीन्स मजदूरों की हालत बद से बदतर करनी पड़ेगी। जो मैंने आपको इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान से बताया था ही, पूरा डिटेल में बताया था कि मजदूरों की हालत किस तरह खराब थी, माइनर्स की हालत किस तरह खराब थी, वही सेम चीज़ जो है वो russia में कर रहा था। russia के मर्चेंट्स को भी तो अपना अपना जो है वो प्रॉफिट बढ़ाना था ताकि russia जो है वो एक इंपीरियलिस्टिक शक्ति में बदल सके, है ना, उस बराबर इंडस्ट्रियलाइजेशन आ सके। सो जो इंडस्ट्रियलाइजेशन का पेस है वो ज़्यादा तब होगा और उससे प्रॉफिट तब ज़्यादा निकलेगा जब मजदूरों की ज़िंदगी को आप पूरी तरह से नेग्लेक्ट कर देंगे। लेकिन देखिए डिफरेंस क्या है, ब्रिटेन ने जब मजदूरों की बुरी हालत करी थी ना, ठीक है, तो वो सबसे पहली बार ऐसा हुआ था, क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ऑर्गेनिकली सबसे पहले कहाँ आया था, ब्रिटेन में आया था। बाकी सभी जगह पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को इंप्लीमेंट किया गया अपने पॉलिटिकल सिनेरियो के हिसाब से, ठीक है। सो जब ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया ना, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, ठीक है, सो जब ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तो वहाँ के मजदूरों के साथ जो बुरी हालत की गई है, उसके खिलाफ कोई यूनियन नहीं था। वो धीरे धीरे डेवलप हुआ, धीरे धीरे डेवलप हुआ, लेकिन शुरुआत में नहीं था। दैट मीन शुरुआत में जो मजदूरों की बुरी हालत करी गई है इनिशियली 20-30 सालों में, उससे मर्चेंट्स को बहुत फायदा मिल गया, उनकी पोजीशन होगी सॉलिडिफाई। और फिर धीरे धीरे जो है वो क्या बना है, मजदूर ग्रुप बने हैं 1824-25 या 1833 के बाद एक्चुअली। ठीक है, अब वही चीज उठाकर russia में आ जाइए। russia जब इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज करने लगा अपने आप को, तो जो प्रेशर ग्रुप्स हैं मजदूर यूनियंस के रूप में, वो ऑलरेडी डेवलप्ड है। दैट मीन्स अब अगर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन लेकर आना है russia को, जो ब्रिटेन में आया था उस तर्ज पर, तो अपने मजदूरों की बुरी हालत करनी पड़ेगी जैसे ब्रिटेन ने करी थी, तभी ज्यादा से ज्यादा मुनाफा निकलेगा। ठीक है, समझ रहे हैं कहने का मतलब कि अगर किसी माइनर को, अगर किसी इंडस्ट्रियलिस्ट को मजदूर मिल जाते हैं जिनसे वो 16-16 घंटे मरते दम तक काम करवाए, बच्चों, बूढ़ों, औरतों से सबसे काम करवाए, तो उसको ज्यादा से ज्यादा मुनाफा ही होगा ना। ये ब्रिटेन ने किया सबसे पहले, क्योंकि ऑब्जेक्ट करने वाला कोई नहीं था। धीरे धीरे ऑब्जेक्ट करने के लिए वहां पर मजदूर यूनियन बने। लेकिन जब russia ने करना शुरू किया तो मजदूर यूनियन वहां पर मौजूद थे। सो दैट मीन्स जब russia के इंडस्ट्रियलिस्ट ने, russia के कैपिटलिस्ट ने, russia के जारिस रिजीम ने जब इस तरह की पॉलिसी अपनाई मजदूरों के खिलाफ, तो मजदूर यूनियन उठ खड़ा हुआ। बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स, यानी कि जो लेबर डेमोक्रेटिक पार्टियां हैं वो उठ खड़ी हुई। समझ रहे हैं आप? सो दैट मीन्स ऑपोजिशन था उसका, ऑब्जेक्शन खड़ा हो गया, ऑब्जेक्शन हो गया तो स्ट्राइक्स हुई, स्ट्राइक्स हुई तो उस पेस में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं हुआ जिस पेस में ब्रिटेन में हुआ था। ठीक है, और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हैम्पर हो गया russia में। सो, उसी का ही एग्जाम्पल देखने को मिलता है 1905 के बाद। अब देखिए, अब अगर आपका शासक बहुत ज्यादा मजबूत हो तो क्या आप बड़ी संख्या में शासक के खिलाफ आवाज उठा सकते हैं? नहीं। लेकिन अगर आपको पता चले कि हमारी सरकार, हमारे शासक ने बहुत बड़ी हार जो है वो अभी खाई है, किसके और किससे, वो भी जापानीज जो कि एक एशियन कंट्री है, दैट मीन सरकार अभी कमजोर है, सो सरकार से बातें मनवाई जा सकती हैं। दैट मीन्स अभी प्रोटेस्ट की स्पीड जो है वो बढ़ा दी जाए। वही 1905 में हुआ। ठीक है, 1905 में पहला स्टेटमेंट पढ़िएगा। On January 22, 1905, about 200,000 workers and their families approached the Tsar's Winter Palace in Saint Petersburg. They carried a petition asking for better working conditions, more personal freedom and an elected national legislature. देखिए, इनकी डिमांड जो है वो कितनी रिफाइन हो चुकी है। इनको पता है कि एक इलेक्टेड लेजिस्लेचर आएगा तो वो मजदूरों की भलाई के लिए काम करेगा। दैट मीन समझ रहे हैं, जो ऑपोजिशन ग्रुप्स हैं, जो कैपिटलिस्ट सिस्टम के ऑपोजिशन ग्रुप्स हैं, वो काफी डेवलप कर चुके हैं।
इस ऑपोजिशन का सामना ब्रिटेन को नहीं करना पड़ा था, इसीलिए ब्रिटेन का रेवोल्यूशन जो है वो बहुत जल्दी डेवलप कर गया और काफी ज्यादा मुनाफा बना गया वहां के कैपिटलिस्ट, राइट। सो वो एक साइकिल था पूरा, उन्होंने मुनाफा बनाया, उन्होंने सप्रेस किया, उन्होंने मुनाफा बनाया, उन्होंने अपनी कॉलोनीज को एक्सपेंड किया, अपनी कॉलोनीज को कंसोलिडेट किया उस मुनाफे के दम पर, ठीक है। और वो मुनाफा जो है वो, वो प्रॉफिट उस लेवल का इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन russia में नहीं आ सका। क्यों? क्योंकि ऑपोजिशन मौजूद था। और उसका एग्जाम्पल है 22 जनवरी की ये वर्कर्स ने जो धरना दिया, कहां पर? सेंट पीटर्सबर्ग जार के पैलेस के बाहर। और उनकी पिटीशन ये थी कि वर्किंग कंडीशंस सुधारी जाए, पर्सनल फ्रीडम दी जाए, फ्रीडम ऑफ स्पीच दी जाए, freedom of, uh, freedom to protest दिया जाए। उसके अलावा एक नेशनल लेजिस्लेचर एस्टेब्लिश किया जाए, यानी कि डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर बनाने की तरफ कदम बढ़ाया जाए। और सबसे पहला जो कदम है वो लेजिस्लेचर बनाकर एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की लाई जाए russia में, ठीक है। देखिए अल्टीमेटली जो है वो डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर, जार की, जार को खतरा यही तो था ना। जार क्या है? बेसिकली रॉयल फैमिली है। रॉयल फैमिली की क्रेडिबिलिटी तब तक है जब तक ज्यादातर लोग उनकी बात मान रहे हैं, उनके कमांड में। अगर स-, और खास तौर पे सेना, सेना के जोर पर ही तो बाकी सभी शक्तियों को कुचल रहा है ना। कौन? ऑटोक्रेट। देखिए अगर मैं आपको पास्ट में ले जाऊं, ट्राइबल कल्चर में ले जाऊं, तो एक ट्राइबल लीडर, भारत की बात करें स्पेसिफिकली, जब एक ट्राइबल लीडर को लोहा मिल गया और उस लोहे के जोर पर उसने क्रॉप प्रोडक्शन बढ़ा दिया और क्रॉप प्रोडक्शन बढ़ा, उससे उसने ट्रेड करके जो है वो गुंडे खरीद लिए अब अपने लिए लड़ने के लिए, तो उन गुंडों के जोर पे ही तो वो क्या बना है, शासक। तो उस ट्राइब से उसने जन बना दिए, जन से जनपद और जनपद से महाजनपद। सो वैसा ही कुछ पैटर्न जो है वो russia में भी फॉलो हुआ होगा। जो शासक है उसने गुंडे खरीद लिए होंगे, जिसको उसने आर्मी का नाम दे दिया, और उसी आर्मी के नाम पर अब वो क्या कर रहा है, उसी आर्मी के नाम पर और चर्च की सहायता से उन्होंने पूरे समाज को कंट्रोल करके रखा हुआ है। लेकिन अगर यही आर्मी और यही चर्च उस ऑटोक्रेटिक या उस रॉयल फैमिली के खिलाफ हो जाए तो क्या क्रेडिबिलिटी रह जाएगी उसकी? नहीं। इसी तरह जो है वो ऑटोक्रेटिक रिजीम जो है वो उतारा गया russia में शक्ति से, ठीक है। सो यही पूरा प्रोसेस हमें समझना है, छोटी-छोटी बारीकियां आपको समझनी है, ठीक है। अगर आपने मेरे सेशन थॉरली फॉलो किए हैं ना पिछले, तो आप बहुत बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे जो छोटी-छोटी चीजें मैं जोड़ता हूं, ठीक है। खास तौर पे ये जो मैं तुरंत ले जाता हूं आपको ट्राइबल कल्चर्स में, ठीक है, क्योंकि वहीं से ही ये सारे बिहेव, सोसाइटी का जो बिहेवियर है, सोसाइटी का जो पैटर्न है कि सोसाइटी किस तरह बिहेव करती है, भले ही वो एलीट क्लास हो, मर्चेंट क्लास हो, रूलिंग क्लास हो, ठीक है, चाहे वो प्रीस्टली क्लास हो, सोसाइटी की पीजेंट्री हो, ये कैसे बिहेव करती है, हमें ट्राइबल कल्चर से कनेक्ट करते हुए आना है।
है ना। तभी मैंने बोला ना कि हर चीज का, हर ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट का, ह्यूमैनिटीज के हर सब्जेक्ट की जड़ आपको इतिहास से निकालनी है। यानी सोशियोलॉजी की जड़ भी आपको इतिहास से निकालनी है। जीएस वन में जो इंडियन सोसाइटी आप पढ़ेंगे उसकी जड़ भी आप इतिहास से निकाल कर लाएंगे। अगर ऑप्शनल आप सोशियोलॉजी में दे रहे हैं उसकी जड़ भी आपको इतिहास से ही उठानी पड़ेगी। समझ रहे हैं आप? ये इंपॉर्टेंस है इतिहास सब्जेक्ट की। इसीलिए इतिहास को मदर ऑफ ऑल ह्यूमैनिटीज कहा जाता है। सभी ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट की मदर है इतिहास, क्योंकि वहीं से ही निकला है सब कुछ। और ये कोई ऐसा ग्लोरीफाई करने का नहीं है, this is common sense obviously, ठीक है, इतिहास से ही निकला सब कुछ। खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। अब इन सब डिमांड के लिए जार ने क्या कहा? Tsar Nicholas second was not at the palace. Tsar जो है वो पैलेस में थे ही नहीं। But his generals and police chiefs were. They ordered the soldiers to fire on the crowd. Between 500 and 1000 unarmed people were killed. The Russians quickly named the event Bloody Sunday. Vladimir Lenin called the incident a dress rehearsal for the later revolution that would usher in a communist regime. Bloody Sunday provoked a wave of strike, strikes and violence that spread across the country. The Nicholas II still opposed reform. In October 1905, he reluctantly promised more freedom. पूरे इवेंट को समझते हैं। दो लाख सोल्जर जो है वो जार के पैलेस में गए। जार के पैलेस में उन्होंने पिटीशन डाली कि हमें जो है वो लिबरेट कीजिए, हमें राइट्स प्रोवाइड कीजिए, हमारे जो वर्किंग कंडीशंस है उनको सुधारिए, एक जो है वो, अ, इलेक्टेड आप जो है वो लेजिस्लेचर एस्टेब्लिश कीजिए ताकि थोड़ा सा ये जो आपने ऑटोक्रेटिक सिस्टम चलाया हुआ है ब्यूरोक्रेसी थोड़ी सुधरे, ठीक है, जनता के भले के लिए काम करें, केवल एक व्यक्ति, एक जो पुराने समय से चला आ रहा है। मैंने बोला ना एज ऑफ एनलाइटमेंट से लोगों को ये समझ आने लगा कि गॉड ने जो कह रखा है कि राजा ही जो है वो सारे सिस्टम को संभालेगा और उसी का ही बेटा सारे सिस्टम को संभालेगा, इस चीज को चैलेंज कर दिया लोगों ने कि ऐसा कैसे कह रहे हैं, ये तो आपके फायदे के लिए हो रही है बात, ये तो झूठ है, हम मानेंगे ही नहीं। और रिफॉर्मिस्ट ग्रुप ने ये बात जो है वो कैथोलिक के खिलाफ बोली और धीरे-धीरे जो है वो रिफॉर्मिस्ट चर्च हमें नजर आए। उसी तरीके का रिफॉर्मिस्ट चर्च मॉस्को में भी है, ठीक है, लेकिन उन्होंने वही पैटर्न फॉलो किया जो कैथोलिक फॉलो कर रहे थे, और जो ऑटोक्रेटिक जार है उसने अपने आप को सुप्रीम अथॉरिटी एस्टेब्लिश कर रखा था और उसने डिसाइड कर रखा था कि मेरा लड़का एलेक्सिस ही क्या बनेगा अगला शासक। लेकिन एलेक्सिस हेमोफीलिया था, हेमोफीलिया था एलेक्सिस को, आगे समझाऊंगा क्या सिचुएशन है वहां पे। लेकिन पॉइंट यहां पर यह है कि लोगों को यह बात, ये बात हजम हो गई थी लोगों को कि राजा ही जो है वो सुप्रीम अथॉरिटी नहीं है और जो जैसा चर्च बोल रहा है ऐसा मानते रहे, यही मानव की नियति नहीं है। ह्यूमनिज्म करके जो है वो एक कॉन्सेप्ट चमक चुका था।
ठीक है, सो दैट मीन्स अब यहाँ पर यह होने जा रहा था कि जनता कह रही थी कि एक लेजिस्लेचर बनाइए और ऐसे कानून बनाइए जो कि सभी जनता के लिए काम करें। आपने जो पूरा स्ट्रक्चर प्रिपेयर कर रखा है ये एक व्यक्ति और उसकी फैमिली को प्रोटेक्ट करने के लिए मिलियंस एंड मिलियंस लोग सफर कर रहे हैं, ये हम नहीं सह सकते अब। तो लोग यही सारी डिमांड लेके जार के पास गए। जार वहाँ पर मौजूद नहीं थे, अपने शिप में बैठ के क्रूज में गए हुए थे जार। ठीक है, जार की पुलिस और जार की जो आर्मी है उन्होंने सोचा कि ये लोग कैसी बातें कर रहे हैं, गोलियाँ चला दो इन पर। भीड़ पर गोली चला दी गई, लगभग 1000 लोग मर गए, 500 से 1000 के आसपास लोग जो है वो मरे और घायल जो है उनकी तो गिनती नहीं, ठीक है, और जो क्रिपल हुए उनकी भी गिनती नहीं। अब इससे हुआ ये कि जार जो है वो पहली बात तो कमजोर है, ये हमें रसो जापानीज वॉर से पता चल गया। अब वो आम जनता को सप्रेस कर सकता है और मैंने बोला ना प्रेशर ग्रुप्स ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद हैं। लेनिन ने 1903 में ही लड़ झगड़ कर उनकी जो पेरेंट पार्टी थी उससे बोल्शेविक्स और मेंशेविक्स को अलग कर लिया है। ठीक है, सोशलिस्ट पार्टी मतलब एक सोशलिस्ट, अ, पार्ट, रेवोल्यूशनरी पार्टी अलग है, उसके अलावा बोल्शेविक्स और मेंशेविक्स, ये तीन मुख्य पॉलिटिकल पार्टीज हैं। इन्होंने अपनी अपनी कैपेसिटी में स्ट्राइक्स करवाई russia में इस इवेंट के बाद, 22 जनवरी के इवेंट के बाद, और पूरे russia में काम जो है वो थमने लग गया। ठीक है, विद इन वीक्स हजारों के हिसाब से स्ट्राइक्स हुई। ठीक है, और उन स्ट्राइक्स को दबाने के लिए फोर्स का इस्तेमाल किया। सो russia की सरकार, russia की ऑटोक्रेटिक सरकार जितना फोर्स का इस्तेमाल करती गई उतना लोगों ने स्ट्राइक बढ़ाते गए। हद यहाँ तक पहुँच गई कि अक्टूबर में आकर निकोलस को बात माननी पड़ी कि हाँ मैं रिफॉर्म्स करने को तैयार हूँ। ठीक है, सो ये जो रिफॉर्म्स फिर लेकर आया है या रिफॉर्म्स की जो घोषणा की गई है, इन रिफॉर्म्स को कहा गया है अक्टूबर रेजोल्यूशंस या अक्टूबर रिफॉर्म्स भी कह देते हैं कई बार। ठीक है, सो लास्ट पॉइंट पढ़िएगा, सेकंड लास्ट पढ़ते हैं पहले। Bloody Sunday provoked a wave of strikes and violence that spread across the country. Though Nicholas II still opposed reform in October 1905, he reluctantly promised more freedom. Reluctantly मतलब करना नहीं चाहता था लेकिन करना पड़ा उसे। क्यों? क्योंकि दंगे बहुत बढ़ गए थे और बिजनेस हो नहीं पा रहा था ठीक से। अब देखते हैं अक्टूबर मैनिफेस्टो कहा गया है उसे। अक्टूबर मैनिफेस्टो में क्या लिखा है? अक्टूबर मैनिफेस्टो में वो रिफॉर्म्स की बातें लिखी गई हैं कि जार क्या-क्या रिफॉर्म्स लेकर आएँगे 1905 में। पहला पॉइंट देखिएगा, अब जार के द्वारा क्या-क्या कंसेशंस जो है वो ऑफर किए गए russia की जनता को। The concessions by the Tsar took the form of a promise named October Manifesto declaring the future intent of the emperor. Tsar अभी देखिए करना था ये जार ने, ठीक है। अक्टूबर मैनिफेस्टो में क्या होता है? मैनिफेस्टो में आप वायदा करते हैं कि ऐसा होगा, फैसला नहीं होता है, वायदा होता है उसमें। अब Tsar promise to establish an elected parliament called Duma in Russia. Duma is a word for electrical, <laughs> not electrical but, uh, elected parliament.
तो जार ने सबसे पहले जो है वो वायदा ये किया, लोगों का यही डिमांड थी कि एक इलेक्टेड जो है वो लेजिस्लेचर एस्टेब्लिश हो और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की लेकर आए। तो जार ने सबसे पहले मैनिफेस्टो में ये बात मानी कि चलो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की ले आते हैं हम, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की मेरे भाई जर्मनी में भी हो रहा है और मेरे कजन ब्रिटेन में भी है, तो क्यों ना हम भी ले आए। जैसे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की के नाम पर अपने जनता को कंट्रोल कर रखा है, वैसे हम भी कर लेंगे। लेकिन समस्या ये है कि जर्मनी जो है वो रिलेटिवली छोटा देश था और जर्मनी जो है वो रिलेटिवली बहुत ज़्यादा जो है वो इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज था as compare to Russia. Russia का भौगोलिक विस्तार बहुत ज़्यादा, पॉपुलेशन जर्मनी से बहुत ज़्यादा, प्रेशर ग्रुप्स वहां पर बहुत ज़्यादा मजबूत और जारिस्त रिजीम वहां पर कमजोर। On the contrary Germany, Germany की आर्मी जो है वो बहुत स्ट्रांग, जर्मनी का शासक विल्हेम सेकंड, और वैसे तो वहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की नहीं थी, लेकिन उसका बेसिकली कहने का मतलब उसका कैबिनेट तो था ही, वो इलेक्टेड नहीं था लेकिन उसका कैबिनेट तो था ही, वो कैबिनेट बहुत ज्यादा मजबूत, ठीक है। उसके अलावा जो जनता वो बहुत ज्यादा मोटिवेटेड, क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने प्रॉस्पेरिटी बढ़ाई थी, ठीक है। सेम गोज फॉर ब्रिटेन। लेकिन देखिए जो पीजेंट्री है वो तो जर्मनी में भी पिसी रही थी, लेकिन जो मर्चेंट्स हैं, जो मिडिल क्लास डेवलप हुआ, जो इंटेलिजेंशिया था, जो एजुकेटेड लोग थे, वो मोटिवेटेड थे और वो अपने कैसर के साथ खड़े थे, ब्रॉडली स्पीकिंग, ठीक है। क्योंकि ऑटो वन बिस्मार्क को जब हटाया गया तब थोड़ा सा विल्हेम सेकंड के खिलाफ हो गई थी बात, लेकिन मेजॉरिटी जो है वो विल्हेम सेकंड के साथ थी। और अगर ब्रिटेन की बात की जाए तो ब्रिटेन ने तो अपने ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर से ऐसा माहौल क्रिएट कर रखा था, वहां पर कंजर्वेटिव लेबर पार्टी भी थी वहां पर, वो ब्रिटेन जो है वो ये क्या बोलते हैं काफी स्टेप आगे था। वहां पर conservative labour party Tory Whig वाला सिस्टम समय से चल ही रहा था, वो लोग अपने आप को डेवलप कर चुके थे और जनता में वहां पर हर तरीके का वर्ग जो है वो अपने अपने लेवल पर प्रॉस्पर था। जो पीजेंट्री थी, जो मजदूर थे, वो, वो तो हमेशा से ही पिस रहे थे और वो आज भी पिस रहे थे, लेकिन जो मिडिल क्लास डेवलप हुआ था, इंटेलिजेंशिया जो था, वो प्रॉस्पर हो रहा था ब्रिटेन में। Same goes for France, same goes for Italy. Italy में इतना अच्छा नहीं था माहौल, लेकिन जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटेन की बात की जा सकती है, जिसकी रीस करना चाह रहा था, जिसकी, जिसको कॉपी करना चाह रहा था रशिया, ठीक है। तो अक्टूबर मैनिफेस्टो में सबसे पहली बात तो उसने बोली कि चलो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनाने के लिए मैं तैयार हूं। कौन? निकोलस सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, he promised a pay hike to the workers and an improvement in the working condition at factories, ठीक है। पे हाइक और इंप्रूवमेंट जो है वो प्रॉमिस की गई। वैसे पहले इंक्लूड नहीं किया गया था इस पॉइंट को, लेकिन बाद में जब क्रिटिसिज्म हुआ तो फाइनली इंक्लूड करना ही पड़ा, ठीक है। He promised cancellation of redemption payments by former serfs. अब ये रिडेम्पशन पेमेंट क्या है मैं आपको समझाता हूं। तो मैंने आपको सर्फडम यानी कि दास्ता जो है वो पहले समझाई थी। मैंने आपको बताया था कि मेडिवल यूरोप में जो फ्यूडल लॉर्ड हुआ करता था वो अपने अंडर जो लॉर्ड्स हैं, जो मैनर्स हैं, उनको कोई पैच ऑफ लैंड जो है वो गवर्न करने के लिए दे देता था। तो उस पैच ऑफ लैंड में कुछ हिस्सा चर्च का होता था, क्योंकि मैंने बोला ना रूलिंग क्लास और प्रीस्टली क्लास मिलकर काम कर रही है हर जगह, हर लेवल पर, ठीक है। टॉप लेवल पर आर्च बिशप्स और किंग, फिर उसके नीचे जो है वो बिशप्स और आ, मतलब नीचे लेवल के फ्यूडल लॉर्ड, फिर उसके नीचे जो है वो फादर्स और नीचे लेवल के फ्यूडल फ्यूडल लॉर्ड्स, ठीक है, फिर उसके नीचे जो है वो अन्य क्लर्जी चर्च की, ठीक है। सो मैनर जो है वो मैनर कहा जाता था एक ऐसे लॉर्ड को जिसके पास एक पैच ऑफ लैंड है, जो बिल्कुल बेसिक लेवल, बिल्कुल ग्राउंड लेवल पर जो लॉर्ड है ना, ठीक है, उसे कहा जाता था मैनर, ठीक है, जिसके पास मान लीजिए एक या दो तीन गांव हुआ करते थे, उसको कहा जाता था मैनर। उसका अपना कासल हुआ करता था मैनर का, और उस एक या दो तीन गांव का जो है वो एक चर्च हुआ करता था, उसका एक फादर होता था, ठीक है। सो चर्च का लैंड अपना अलग होता था, उस मैनर का लैंड अपना अलग होता था। तो उस भूमि से प्रोडक्शन निकालने के लिए वो चर्च और वो मैनर की रॉयल फैमिली तो काम करेगी नहीं, रॉयल तो नहीं लेकिन उस लॉर्ड की फैमिली तो काम करेगी नहीं। तो उस धरती पर काम करने के लिए मजदूर चाहिए, तो वो मजदूर होते थे सर्फ्स यानी दास के नाम पर, ठीक है। तो जो पीजेंट्री है उनको ये कहा जाता था कि तुम्हें हम सैलरी वगैरह कुछ नहीं देंगे, तुम्हें हम देंगे ये थोड़ा सा पीस ऑफ लैंड, ठीक है, इतना पैच ऑफ लैंड लो, इस पे तुम जितना भी उगाओगे उसमें से अस्सी प्रतिशत तुम हमें दोगे, बीस प्रतिशत तुम अपने पास रखोगे, उस बीस प्रतिशत में से भी तुम्हें चर्च को देना पड़ेगा, याद रखो, ठीक है। लेकिन जो भी मैक्सिमम प्रोडक्शन होगा वो हमारे पास होगा, तुम्हें केवल हम रहने का जो है वो रहने की जगह दे दे रहे हैं। सो ये सर्फडम दासता क्या होती थी, ये मैं जब आपको मेडिवल पीरियड समझाऊंगा ना ब्रिटेन का, यूरोप का, नॉट जस्ट ब्रिटेन, लेकिन यूरोप का मेडिवल पीरियड मैंने समझाया नहीं है क्योंकि मैंने रेनेसांस से शुरू कर दिया, इसीलिए मैंने ये सर्फडम वाले सिस्टम को डिटेल में समझाया नहीं है। लेकिन मोटा मोटा कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया ही कि बेसिकली जो मैनर हुआ करता था वो खुद तो खेती करेगा नहीं, तो वो उसको जो भूमि दी गई है उसके ऊपर वाले लॉर्ड द्वारा वो उस भूमि पर किसानों से खेती करवाता था और किसानों को रहने की जगह दे देता था और थोड़ा बहुत खाने को दे देता था और जितना भी प्रोडक्शन निकलता था वो अपने लिए रखता था, ठीक है। This was serfdom. लेकिन 1861 में सर्फडम खत्म कर दिया गया russia में, लेकिन फिर भी वो जो सर्फ्स हैं या जो किसान हैं उनको कुछ जो है वो टैक्स के तौर पर देना ही पड़ता था, ठीक है। वो जो टैक्स उन्हें देना पड़ता था उसे रिडेम्पशन पेमेंट कहा जाता था, और ये रिडेम्पशन पेमेंट सर्फ्स चाहते थे कि खत्म हो। क्यों? क्योंकि ये रिडेम्पशन पेमेंट ही समस्या खड़ी कर रही थी, क्योंकि अब वो दास्ता वाला सिस्टम सर्फडम तो खत्म हो गया था, मैनरिज्म ऑलमोस्ट वो मैनरिज्म खत्म हो गया था।
मैनरिज्म के तहत जो है वो सर्फ्स जो है वो ज़मीन एक्वायर नहीं कर सकता, वो उसकी खुद की ज़मीन नहीं है, वो लॉर्ड द्वारा उसे दी गई है, बस वहां पर वो रह सकता है और खाने पीने का अपना बंदोबस्त कर सकता है। लेकिन जब 1861 में सर्फडम खत्म हुआ ना, तो अब मजदूर जो है वो ज़मीन एक्वायर कर सकते थे। तो russia से, अ, यूक्रेन, सर्बिया, ये सारे वाले रीजन में जो है वो मजदूरों ने ज़मीनें एक्वायर करनी शुरू करी। इस, ये ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया ताकि मोनार्की को प्रिजर्व रखा जा सके, एक ऐसी पीजेंट्री क्लास डेवलप की जा सके जिसके पास ज़मीन हो और वो समय आने पर जो डेमोक्रेटिक शक्तियां हैं, जो रिपब्लिक लाने वाली शक्तियां हैं, उनके खिलाफ मोनार्की का सपोर्ट करें। खैर, इन पॉइंट ऑफ व्यूज को हम आगे डिस्कस करेंगे। नाउ तो redemption payment by former serfs, इसलिए फॉर्मर सर्फ कहा गया। लेकिन रिडेम्पशन पेमेंट अभी भी देनी पड़ रही थी, ठीक है। He promised greater freedom to the redemption, मतलब सर्फडम से उनको रिडीम करवाया गया, ठीक है। तो वो जो सर्फडम से उन्हें रिडीम कराया ना, तो इस पर टैक्स दो कि तुम्हारा सर्फडम खत्म किया है हमने, तो तुम टैक्स नहीं दोगे, ठीक है। तो रिडेम्पशन पेमेंट जो है वो उन्हें देनी पड़ती थी। He promised greater freedom to the press, press को फ्रीडम मिलेगी क्योंकि गला जो है वो घोटा हुआ था russia ने। He promised that genuine democracy where there would be an important role of the Duma in the government of the country, ठीक है। एक जेन्युइन डेमोक्रेसी लाई जाएगी जिसमें लेजिस्लेचर में काफी बड़ा हिस्सा जो है वो डूमा जो है वो प्ले करेगा। उसके अलावा वो जो लेजिस्लेचर आएगा ना, वो जो डूमा आएगी, उसमें जो रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे वो यूनिवर्सल सफरेज पर इलेक्ट किए जाएंगे। दैट मीन्स केवल एरिस्टोक्रेटी, एरिस्टोक्रेसी या मिलिट्री या जो मर्चेंट्स क्लास के लोग हैं वहीं से ही चूज करके नहीं आएंगे लोग, कहां पर, पार्लियामेंट में या डूमा में, बल्कि जो लेबर्स हैं, जो पीजेंट्री है, उनको भी रिप्रेजेंटेशन मिलेगी। यानी यूनिवर्सल फ्रेंचाइज को समझते हैं ना आप, यानी कि सभी को अधिकार होगा वोट करने का और सभी को अधिकार होगा इलेक्शन में खड़े होने का भी। So that is the definition of genuine democracy ना, जिसमें यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज हो। So he promised that genuine democracy where there would be an important role of the Duma in the government of the country. Tsar did set up Duma and redemption payments were abolished. पहले रिडेम्पशन पेमेंट का अबॉलिश नहीं किया गया था, बाद में कर दिया गया। But he did not fulfill many promises he made in October Manifesto. जैसे कि, जैसे कि मजदूरों की हालात में सुधार लाने का जो प्रॉमिस था उसको पूरा नहीं किया गया, क्योंकि अगर मजदूरों के हालात में सुधार लाया जाएगा।
तो मर तो जो कैपिटलिस्ट है उनकी क्या बढ़ जाएगी, इनपुट बढ़ जाएगा उनका। इनपुट बढ़ेगा तो जितना उनका डिजायर्ड आउटपुट है वो उन्हें नहीं मिलेगा, तो ट्रेड का बैलेंस अकॉर्डिंग टू देम बिगड़ जाएगा। सो ट्रेड का बैलेंस अगर बिगड़ता है तो रशिया एज ए इंपीरियलिस्टिक शक्ति बनने के तरफ जो कदम बढ़ा रहा है वो कदम उसके छोटे पड़ जाएंगे, धीमे पड़ जाएंगे। इसीलिए जार ने जितनी भी वर्किंग क्लास है उनकी हालत सुधारने पर काम नहीं किया। ठीक है, the first two Dumas were disband, disbanded by Tsar's troops. अब देखिए 1905 में अक्टूबर मैनिफेस्टो आया, 1906 में पहली जो है वो इलेक्टेड लेजिस्लेचर या पहला जो है वो पार्लियामेंट इलेक्ट किया गया यूनिवर्सल सफरेज पर। दैट मीन्स उसमें मजदूरों को भी, पीजेंट्री को भी, माइनर्स को भी, मर्चेंट्स को भी, एरिस्टोक्रेसी को भी, मिलिट्री को भी, सबको रिप्रेजेंटेशन मिला उसमें। ठीक है, और जो पहला लेजिस्लेचर आया है ना, उसने कानून बनाने की शक्ति थी उसके पास, तो उसने ऐसे ऐसे कानून बनाने शुरू कर दिए जिससे फ्रीडम मिलने लगी प्रेस को, ठीक है, मजदूरों के हालातों में सुधार आने लगे, मतलब ऐसे कानून बनाए उन्होंने, पीजेंट्री के हालातों में सुधार आने लगे। सो सिंपल सी सेंस ये बनती है कि इससे जो जार है वो खुश नहीं था। ठीक है, जार खुश नहीं था, खुश क्यों नहीं था? क्योंकि ये तो लिबरल कदम उठाने लगे और जार को यही डर था कि ये जो लिबरल कदम है कहीं ऐसा ना हो कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से रिपब्लिक या डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर एस्टेब्लिश हो जाए, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ना एस्टेब्लिश हो जाए। इसीलिए जार ने 10 हफ्तों के अंदर ही पहली डूमा को भंग करा दिया अपनी सेना की मदद से। सो 1906 की डूमा केवल 10 हफ्ता ही काम कर सकी, जिसमें वो प्रोग्रेसिव काम कर रहे थे, ठीक है, और उसको 10 हफ्ते के अंदर ही सेना की मदद से जो है वो हटा दिया। अब दूसरी डूमा आई 1907 में, उसमें जार ने कोशिश करी कि कम से कम रिप्रेजेंटेशन मिले जो पीजेंट्री क्लास है या जो लेबर्स हैं उनको, यानी कि जो प्रेशर ग्रुप्स है ना, बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स और सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी पार्टी है, इनके लोग कम से कम आए। लेकिन फिर से वही हुआ, वही सेम सीन फिर से हुआ। वो जो दूसरी डूमा थी वो भी लिबरल काम करने लगी, जार की पोजीशन फिर से थ्रेटन हो गई, जार से फिर, जार ने फिर से उस दूसरी डूमा को जो है वो क्या कर दिया, भंग कर दिया अपनी सेना की मदद से। ठीक है, अब तीसरी डूमा फिर से एस्टेब्लिश हुई 1907 में। अब जो तीसरी डूमा जो एस्टेब्लिश हुई ना, उसमें जार ने फिक्स कर दिया कि अब यहां पर जो है वो सिलेक्टेड फ्रेंचाइज होगी, लिमिटेड फ्रेंचाइज होगी, जिसमें मजदूर वर्ग, पीजेंट्री वर्ग का कोई स्थान नहीं होगा, केवल जो जार के साथ खड़ा एरिस्टोक्रेटिक कैपिटलिस्ट मर्चेंट क्लास है केवल वही डूमा में बैठेगा। उसके बाद की जो दो डूमा जार के अंडर 1907 से 12 और 12 से 17 जो दो टर्म पूरे पूरे चले थर्ड और फोर्थ डूमा के, वो उन्होंने पूरा पूरा टर्म जो है वो अपना निभाया। क्यों? क्योंकि वो जार के साथ मिलकर काम कर रहे थे। ठीक है, So the first two Dumas were disbanded by Tsar's troops. Next point देखिएगा। The third and the fourth Duma completed their five year term. Third 1907 से 12 और फोर्थ सात से, सॉरी 12 से 17 तक। Only because they were continued by members who are pro-Tsar. Pro-Tsar यानी कि जार का साथ देने वाले। So this was because Tsar had changed the voting system after the disbanding of Second Duma. The new voting system deprived the peasants and urban workers of their right to vote, which resulted in election of conservative members from aristocracy who were pro-Tsar. तो ये मैंने आपको समझाया ही, नया वोटिंग सिस्टम ले आया, ठीक है, जो फ्रेंचाइज है उसको लिमिटेड कर दिया, इससे क्या हुआ, कंजर्वेटिव मेंबर ही आए। In 1914 Nicholas second made the fateful decision to drag Russia into World War One, even though it was unprepared to handle the military and economic costs. 1907 से 12 तक तीसरी डूमा चली, 12 से 17 चौथी डूमा, दोनों में एरिस्टोक्रेटिक लोग, मर्चेंट लेबर क्लास का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं। सो दैट मींस जार जो भी करे, जो लेजिस्लेट जो लेजिस्लेचर है वो उसके साथ है, ठीक है। सो हमको बेहतरीन तरीके से पता है कि निकोलस ने सबसे पहले जो है वो फ्रंट खोल दिया था। फ्रंट खोल दिया था कहने का मतलब कि अपने सेना को मोबिलाइज करने वाली शक्ति सबसे पहली रशिया ही थी वर्ल्ड वॉर वन में, ठीक है। निकोलस ने इतना बड़ा फैसला लिया होगा अपनी काउंसिल से बगैर सलाह मशवरा करी, बगैर सलाह लिए तो किया नहीं होगा इतना बड़ा फैसला लेना, युद्ध में उतरना है कि नहीं उतरना। और उसकी लेजिस्लेचर ने भी पूरा सपोर्ट दिया कि करो। क्यों? क्योंकि मैंने बताया ना कि मिलिटरिज्म जो है वो अपनी बूम पर था। दैट मीन्स जो जार की लेजिस्लेचर है या जार की जो पर्सनल काउंसिल होगी वो मिलिट्री लीडर्स की होगी, और मिलिट्री लीडर्स चाहते थे कि हमारे नाम पर ग्लोरी आए, क्योंकि मैंने आपको बताया उस समय यूरोप में एक रोमांटिसिज्म था वॉर का कि युद्ध ही जो है वो किसी राष्ट्र को उन्नति की तरफ लेकर जाएगा, यानी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन लेकर आएगा किसी राष्ट्र में। ये आइडियोलॉजी जो है वो स्प्रिंग पर थी। ये आइडियोलॉजी ना एग्जैक्टली गलत नहीं है, युद्ध के दौरान प्रोडक्शन बढ़ जाता है लेकिन डिस्ट्रक्शन भी तो होता है ना, ठीक है। युद्ध का फायदा तब होता है जब आपकी भूमि पर युद्ध ना लड़ा जा रहा हो। जैसे United Nations, not United Nations लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स को इन वर्ल्ड वॉर्स का फायदा हुआ। क्यों? क्योंकि उसकी भूमि पर यह वर्ल्ड वॉर नहीं लड़ा गया। दैट मीन उसने प्रोडक्शन बढ़ाया और उसकी प्रोडक्शन में कोई हैम्परिंग नहीं आई। सिमिलरली ब्रिटेन को वर्ल्ड वॉर्स का फायदा हुआ क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में खैर सीन अलग हो गया, लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में तो ऑब्वियसली कुछ हद तक फायदा हुआ ही।
खैर रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा ड्रेन हो गए थे, यूएस के उधार में भी उलझ गए थे वो, ठीक है। लेकिन अगर यही थ्योरी है कि युद्ध जो है वो प्रोडक्शन बढ़ाता है, तो उसका इस थ्योरी का फायदा केवल यूएस को मिला फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, और किसी शक्ति को नहीं मिला। जर्मनी का भी नुकसान हुआ, भले ही जर्मनी की खुद की भूमि पर ज्यादा युद्ध ना लड़ा गया हो, लेकिन फिर भी जो इंडस्ट्रीज डेवलप हुई थी, जो वॉर इंडस्ट्रीज डेवलप हुई थी जर्मनी में, उनको तो बांट दिया गया ना, कुछ पोलैंड को दे दी गई, कुछ चेकोस्लोवाकिया को दे दी गई, ठीक है, कुछ हिस्सा जो है वो बेल्जियम को दे दिया गया, जर्मनी के पल्ले तो बहुत कम हिस्सा रह गया। सो russia जो है वो इस समय यही चाहता था। तो एक गलती जो है वो निकलस के सेक, निकलस सेकंड के माथे में ये है कि उसने, मतलब दाग है उसके माथे पर कि उसने russia को युद्ध में उतार दिया जब russia तैयार ही नहीं था उस तरह की मिलिट्री और इकोनॉमिक कोस्ट को हैंडल करने के लिए। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया ना, one third of Russian soldiers did not even had arms, उनके पास हथियार ही नहीं थे। वो युद्ध में उतर रहे थे केवल एक भरोसे पर कि अगला सैनिक जब मरेगा तो उसकी जो राइफल गिरेगी वो मैं उठा लूंगा, ठीक है, ट्रेंच वॉरफेयर के दौरान। नेक्स्ट देखिएगा, उसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट आता है, Russia's weak generals and poorly equipped troops were no match for the German army. ठीक है, russia के वीक जनरल्स, russia के जनरल्स जो है वो russia के डिफरेंट डिफरेंट रीजन से आते हैं, ठीक है, कुछ ऑस्ट्रियन होंगे, कुछ जर्मन डिसेंट के हैं, जैसे कि जारीना खुद जो है वो जर्मन डिसेंट की है, है ना, जारीना अलेक्जेंड्रा यानी निकोलस सेकंड की वाइफ खुद जर्मन डिसेंट की है, उनकी जान पर अपना खतरा, अलग खतरा था वर्ल्ड विश्व युद्ध के दौरान, ठीक है। उसके अलावा ऑस्ट्रियन डिसेंट के जनरल्स हैं, ठीक है, कोई साइबेरियन रीजन का है, कोई मंगोलियन रीजन का है। सो यानी कि विद इन russia जो है वो अलग अलग एथनिसिटी के लोग हैं और अलग अलग एथनिसिटी के जनरल्स हैं जिनकी आपस में बनती नहीं है, ठीक है। और उस लेवल पर इंडस्ट्रियलाइजेशन russia में नहीं आया है जिस लेवल पर जर्मनी में आया है, तो उनकी सेना भी बिल्कुल भी मतलब है ही नहीं russia के लायक। क्यों? जर्मनी के लायक, जर्मनी से लड़ने लायक, क्योंकि जर्मनी जब दो फ्रंट वॉर में उलझा हुआ था और russia के पास इतनी बड़ी सैन्य संख्या थी, तब भी जर्मनी से वो जीत नहीं सके, जस्ट बिकॉज जर्मनी की सेना वेल इक्विप्ड वेल डिसिप्लिन्ड थी, ठीक है। नाउ नेक्स्ट चीज देखिएगा, लास्ट सेकंड लास्ट पॉइंट देखिएगा, before the year had passed more than four million Russian soldiers had been killed, wounded और टेकन प्रिजनर। समझ रहे हैं आप? यानी कि 1914 में जब युद्ध छिड़ा तो 1914 वाला साल खत्म होने से पहले ही लगभग चार मिलियन रशियन सोल्जर जो है वो युद्ध की चपेट में आ गए थे, जिसमें क्या क्या हुआ?
मारे गए या तो घायल हुए या तो प्रिजनर्स ले लिए गए, यानी कि चपेट में तो आई गए ना, मारे गए तो जीवन खत्म है, घायल हुए तो लड़ नहीं सकते और चपेट में आ गए मतलब प्रिजनर ऑफ वॉर बन गए तो भी लड़ नहीं सकते। सो चार मिलियन चालीस लाख सैनिक, बहुत बड़ी संख्या होती है। German machine guns mowed down the advancing Russians by thousands. German के पास मशीन गन थी और आप मानेंगे नहीं, जर्मन मशीन गन्स बहुत ज्यादा इफेक्टिव थी। उस तरह की मशीन गन्स ना ही ब्रिटेन के पास थी, ना ही फ्रांस के पास, किसी के पास नहीं थी जिस तरह की मशीन गन्स जर्मन के पास थी। और उनकी मशीन गन्स हजारों के हिसाब से सैनिकों को मार रही थी, क्योंकि russia अपने हजारों के हिसाब से सैनिक जो है वो ट्रेंच वॉरफेयर में उतार देता था। ये थी रशियन जर्नल्स की स्ट्रेटेजी कि अपने सैनिकों को हजारों की संख्या में डाल दो ताकि दस सैनिक तो पहुंचेंगे, वही हमला कर देंगे। कहने का मतलब कि अपने सैनिकों को झोंक दो, ठीक है, हिट एंड ट्रायल मेथड कि अगर दस हजार सैनिक आप अगर आप एकदम मतलब उतार देते हैं युद्ध में, तो केवल अगर हजार सैनिक भी पहुंच जाएं ट्रेंच तक तो वो भी काफी नुकसान कर देंगे। सो ये स्ट्रेटेजी को इस्तेमाल हेग ने भी किया, जिसको एक ब्रिटिश मिलिट्री जनरल रहे हैं हेग, उनको भी बहुत क्रिटिसाइज किया गया है, ठीक है। और रशियन जनरल्स ने भी यही जो है वो अपनाई स्ट्रेटेजी। नेक्स्ट देखिएगा। Now, as in the Russo-Japanese War, Russia's involvement in World War One revealed the weaknesses of Tsarist rule and military leadership. जैसे रसो जापानीज वॉर में हुआ था, ठीक है, रसो जापानीज वॉर में एक एशियाटिक कंट्री के सामने एक यूरोपियन शक्ति जो कि अपने आप को गोरे बोल, मतलब वाइट कहते थे और कहते थे वाइट सुप्रीम है, हम सुप्रीम रेस हैं, हमने इंडस्ट्रियलाइज करा, हम आपको जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं सिविलाइजेशन, आपको सिविलाइज्ड बना रहे हैं, आप बारबेरियन थे, एशियंस को कहते थे वो कि तुम बारबेरिक लोग हो, तुम्हें हमने सिविलाइजेशन दिया। और जब इस तरह की एक बारबेरिक सिविलाइजेशन ने अपने आप को मिलिटराइज कर लिया और russia को हरा दिया, तो एक काफी बड़ा धक्का लगा उसकी इमेज पर, जिसकी वजह से 1905 का रेवोल्यूशन भी हुआ, ठीक है। लेकिन जब वर्ल्ड वॉर वन छिड़ा तो russia की बड़ी संख्या छोटे से russia के मुकाबले छोटे से जर्मन देश की इक्विपमेंट्स के सामने नहीं टिक पा रहे थे, उनके हथियारों के सामने नहीं टिक पा रहे थे। उनकी रिलेटिवली छोटी, वैसे जर्मनी की सेना भी काफी बड़ी थी, लेकिन रिलेटिवली छोटी जो है वो रिलेटिवली छोटी थी एज कंपेयर टू रशियन सेना। सो russia के ऊपर जो है वो धब्बा लग रहा था। और जिस हिसाब से रशियन सैनिक मर रहे थे ना, जिस संख्या में रशियन सैनिक मर रहे थे, इससे ज़ारिस्ट रिजीम पर एक सवाल उठता जा रहा था कि क्या इनको शासन में रखना चाहिए या नहीं। और वह सवाल कौन उठा रहा था? वो सवाल उठा रहा था ऑपोजिशन। और ऑपोजिशन में कौन थे? बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स और जो सोशलिस्टिक रेवोल्यूशनरी पार्टी थी, ठीक है। खैर, सो, जैसे रसो जापानीज वॉर में वीकनेस आई, वैसे वर्ल्ड वॉर वन में भी वीकनेस दिख गई जारिस्ट रूल की। Now in 1915 Nicholas moved his headquarters to the war front. From there he hoped to rally his discouraged troops to victory. His wife Tsarina Alexandra ran the government while he was away. She ignored the Tsar's chief advisors. Instead, she continued to fall under the influence of the mysterious Rasputin. अब यहां पर रासपुतिन की एंट्री कराते हैं। देखिए, युद्ध छिड़ा, लाखों के हिसाब से रशियन सोल्जर्स की मृत्यु होने लगी। तो जार ने क्या किया, सेंट पीटर्सबर्ग से अपना एक टेम्पररली जो है वो कैपिटल उठाया और फ्रंट लाइन यानी कि ईस्टर्न प्रूशिया के पास ले आया। ठीक है, सो या, यानी कि जर्मनी के नजदीक जो है वो अपना वो हेडक्वार्टर ले आया। तो दैट मीन सेंट पीटर्सबर्ग में कौन बैठा है? सेंट पीटर्सबर्ग में शासन कर रही है अब क्वीन यानी कि जारीना अलेक्जेंड्रा। अब मैंने आपको पहले भी बताया था पिछले सेशन में कि जो जार है उसका एकमात्र लड़का, बाकी चार उसकी लड़कियां, लेकिन एकमात्र लड़का जो कि उसके तख्त का उत्तराधिकारी है, उसका नाम एलेक्सी। और एलेक्सी था हेमोफिलिक, यानी कि उसका जख्म जो है वो भरता नहीं था, यानी अगर उसको चोट लग जाए तो वो जख्म उसका भरता नहीं था कभी भी। सो यहां पर आते हैं रासपुतीन। रासपुतीन अपने आप को होली मैन प्रीस्ट कहते थे और रासपुतीन कहते थे कि मेरे पास मैजिकल शक्तियां हैं। तो रासपुतीन जो है वो अपनी अक्लेम्ड मैजिकल शक्तियां या जो भी जड़ी बूटियां उनके पास थी उनका इस्तेमाल करके, या हिप्नोटिज्म कहा गया है कई जगहों पर, इन सब जो भी उनको टेक्निक्स आती थी उसका इस्तेमाल करके वो ब्लीडिंग को रोक देते थे। किसकी? एलेक्सी की। सो जारीना के लिए रासपुतीन बहुत ज़रूरी थे, क्योंकि रासपुतीन और अगर उसके दो चार जो रासपुतीन के साथी थे, अगर वो एलेक्सी के साथ नहीं होंगे तो एलेक्सी को कभी भी चोट लगेगी तो ब्लीडिंग नहीं रुक सकेगी। वो काम रासपुतीन ही कर सकते हैं। ठीक है, दैट मीन्स रासपुतीन की यहां पर सिचुएशन मजबूत होती गई। और जब जार खुद जो है वो फ्रंट पर आ गए, सेंट पीटर्सबर्ग पे जारीना ही रह गई, तो जारीना जो है वो बातें मानने लगी किसकी? रासपुतीन की। और नॉट जस्ट घरेलू, घरेलू तो नहीं, लेकिन जब आप जारीना के लेवल पर कोई महिला होती है तो उसके पास एडमिनिस्ट्रेटिव शक्तियां भी होती है, केवल घरेलू जो कासल होता है उसकी जिम्मेदारी नहीं। ठीक है, जो रॉयल फैमिलीज की महिलाएं होती है ना, उनके पास अपने कासल को संभालने की या अपना जो भी महल होता है उस, यानी कि जो रॉयल कॉरेस्पॉन्डेंस होती है उनकी जिम्मेदारी उन्हें दी जाती है। सो रॉयल कॉरेस्पॉन्डेंस तो थी ही उनके पास, एज वेल एज उसके अलावा अब उनके पास ब्यूरोक्रेटिक शक्ति भी आ गई, क्योंकि जार जो है वो फ्रंट में चले गए। तो वो जो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज को मैनेज करने की शक्ति जारीना के पास जो आई है, उसमें इंटरफेरेंस करना शुरू कर दिया रासपुतीन ने।
तो अब देखिए रॉयल फैमिली के लोग जो कि लड़ झगड़ कर जार के नजदीक, जार के क्लोजेस्ट पहुँचे, ठीक है, मतलब बहुत सारी इन हाउस पॉलिटिक्स लड़ते हुए उन्होंने फैमिली दर फैमिली जो है वो अपने आप को जार के क्लोजेस्ट बनाया है, और उनकी जगह कल का कोई मैजिकल, मतलब कल का कोई व्यक्ति जो अपने आप को एक मैजिकल शक्तियाँ घोषित करके, यानी कि एक ट्रिक्स्टर, उनकी पोजीशन को हैम्पर करे और अब उसका इन्फ्लुएंस ज्यादा हो जाए जार से भी। एक कुछ ऐसी पोजीशंस में हमें देखने को मिला है कि रासपुतिन की बात जार को माननी पड़ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बाकी सारे जो एरिस्टोक्रेसी है, बाकी जो नोबल्स हैं, उनको अपनी पोजीशन थ्रेटन होती हुई नजर आई और उन्होंने इवेंचुअली रासपुतिन को असैसिन करवा, असैसिनेट करवा दिया, ठीक है। सो आइए यही सारे पॉइंट्स हम समझते हैं, ठीक है। So in 1915 Nicholas moved his headquarters to the war front. From there he hoped to rally his discouraged troops to victory. ठीक है, जार वॉर फ्रंट पे आया, सैनिकों के साथ रहना शुरू किया, सैन-, सैनिकों के साथ जो है वो एक यहाँ पर एक मतलब एक पॉइंट चला था, हाउ इज द स्टू, मतलब स्टू जो है वो एक खाना, एक तरह का, एक तरह की डिश होती है यूरोपियन, जो कि बड़े लेवल पर बन सकती है, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है कि सूप है वो एक तरह का, तो स-, वेजिटेबल सूप होता है, मीट मतलब, अ, मीट का भी बन जाता है। तो जार ने जो है वो सेना के साथ रहना शुरू करा, सेना के साथ खाना पीना शुरू करा, ताकि सेना में थोड़ा सा मनोबल बढ़े सेना का, ठीक है। His wife Tsarina Alexandra, Tsarina कहा जाता है जार की वाइफ को, ठीक है, और इसका इंग्लिश में अगर आप एंग-, एंग्लाइजेशन करेंगे तो एम्परस आएगा ये, ठीक है। एम्परस अलेक्जेंड्रा या Tsarina Alexandra ran the government while he was away. She ignored the Tsar's chief advisor, advisors. Instead, she continued to fall under the influence of mysterious Rasputin. He claimed to have magical healing powers. Alexis, Nicholas and, and Alexander's, Alexandra's son, ठीक है, एलेक्सी या एलेक्सिस कह लीजिए आप इसे, ये निकोलस और अलेक्जेंड्रा का लड़का है, सफर्ड फ्रॉम हेमोफीलिया। हेमोफीलिया था इसे। हेमोफीलिया का मतलब क्या होता है कि इसको जख्म भरता नहीं था, a life threat-, uh, threatening disease. As Putin seemed to ease, Rasputin seemed to ease the boy's symptoms. ठीक है, रासपुटिन क्या करता था, जो भी उसको मेडिकल प्रोसीजर आता था, उसके जो भी मैजिकल शक्तियाँ, वो अक्लेम्ड मैजिकल शक्तियाँ थी, उससे वो ब्लीडिंग को रोक देता था। To show her gratitude Alexandra allowed Rasputin To make key political decisions. He opposed, और अब देखिए रासपुटिन ने क्या किया, he opposed reform measures and obtained a powerful position for his friends. He spread corruption throughout the royal court. ठीक है, तो ऐसा तो होना ही था। एक मिस्टीरियस व्यक्ति अगर नोबेलिटी के सामने जो है वो जगह बना ले तो नोबेलिटी बैठे बैठे देखी तो देखेगी तो नहीं, मरवा देगी उसे। और वही किया भी उन्होंने, ठीक है, असैसिनेट करवा दिया रासपुटिन को, लेकिन उसने करप्शन फैला दिया पूरे कोर्ट में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। In 1916 a group of nobles murdered Rasputin. They feared his increasing role in government affairs. Meanwhile, the war was destroying the morale of Russian troops. Soldiers mutinied, deserted or ignored orders. On the home front, food and fuel supplies were dwindling. Prices were widely inflated. People from all classes were clamoring for change and an end to the war. Neither Nicholas nor Alexandra proved capable of tackling these enormous problems. ठीक है, तो युद्ध के बारे में तो मैंने आपको पूरा वर्ल्ड वॉर के बारे में बताया ही है। तो russia के पास समस्या क्या थी? russia के पास इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं था, और russia की सप्लाई लाइन बाल्टिक सी में काट दी किसने? जर्मनी ने, और नीचे ब्लैक सी से काट दी किसने? ऑटोमन ने, और उधर कोरिया साइड से किसने काट रखी है? वैसे तो जापान साथ था किसके? एलाइज के, लेकिन जापान जो है वो इतने बड़े लेवल पर सप्लाई दे ही नहीं रहा था कि जापान और russia ऑलरेडी दुश्मन थे ही, ठीक है। और russia जो है वो अपने वेस्टर्न इंडस्ट्रियलाइज्ड रीजन के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट था। सो that means धीरे धीरे हुआ क्या, भुखमरी फैल गई, ठीक है, अनाज नहीं मिला लोगों को, सैनिक जो है वो मरते जा रहे हैं, मजदूरों की हालत खराब होती जा रही है। सो that means हर तरीके की समस्या है, महँगाई बढ़ती जा रही है, बीमारियाँ बढ़ती जा रही है, क्योंकि स्पेनिश फ्लू फैला हुआ था, धीरे धीरे स्पेनिश फ्लू भी फैला युद्ध में, ठीक है। वो जो ट्रेंच वॉरफेयर हुआ ना, उसमें जो चूहे रहे हैं उनके साथ, वहाँ से स्पेनिश फ्लू जो है वो फैला है बहुत बड़े लेवल पर, तो russia तक भी पहुँचा ही। सो बीमारियाँ फैल रही हैं, इन्फ्लेशन है, भूखमरी है, ठीक है, मजदूरों की हालत खराब है, और ऊपर से जार ने अपने कंट्रोल में जब मिलिट्री डिसीजंस को ले लिया 1915 के बाद, खास तौर पर 1916 के बाद, वो तो डिजास्ट्रस रहा। जार ने बैक टू बैक जो हार खाई है जर्मन के हाथों, उसकी वजह से जो जनता है उसके मन में बहुत भयंकर रोष था, और अलेक्जेंड्रा और निकोलस दोनों मिलकर ही इस पूरे पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिकल टर्मोइल को हैंडल नहीं कर पा रहे थे। That means अब वो माहौल एकदम परिपक्व हो चुका था कि अब रेवोल्यूशन आएगा ही आएगा, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, कॉजेज ऑफ द 1917 रेवोल्यूशन।
So causes of 1917 revolution हमें समझना है। पहला पॉइंट देखिएगा, some of the long term grievances of Russian people were. Russian लोगों के लॉन्ग टर्म ग्रीवेंसेस क्या हैं? सो, हमें कॉजेस को समझते हुए ध्यान में रखना है कि जो सोवियत साइड है वो ये कह रहा था कि Russian Revolution इनेविटेबल है, यानी जो कम्युनिस्ट लोग हैं उनके अपने अलग एजेंडा थे। उसके अलावा जो नए हिस्टोरियन हैं वो ये कहते हैं कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है वो ठीक से काम कर रही थी, लेकिन विश्व युद्ध की वजह से, यानी जो इमीडिएट कारण है वो उन पर ज़्यादा जोर डालते हैं, और जो सोवियत कहते हैं जो पीछे से चले आ रहे जो कारण है, यानी कि जो लॉन्ग टर्म कारण है, उनकी वजह से रेवोल्यूशन तो आना ही था। ठीक है, सो इन दोनों पॉइंट्स को हमें बैलेंस करना पड़ेगा क्योंकि इन दोनों पॉइंट्स पर एग्जामिनर घुमाकर सवाल पूछ लेता है। ठीक है, पहला पॉइंट देखिएगा, now half hearted fulfilment of October manifesto. सबसे पहली तो समस्या जो प्रेशर ग्रुप्स है russia के। अब देखिए मैं बार बार प्रेशर ग्रुप्स क्यों कह रहा हूं, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिक्स होती है प्रेशर ग्रुप्स की। प्रेशर ग्रुप्स ही धीरे धीरे कई जगहों पर हमें नजर आएगा, कई देशों में थ्रू आउट history में जो है वो कई कई पॉइंट्स पर हमें नजर आएगा कि ये प्रेशर ग्रुप्स ही फिर रूलिंग रेजिम में कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है, so half hearted fulfilment of October manifesto. October manifesto में कुछ क्लियर बात करी नहीं। पहली बात तो मजदूरों के लिए उनकी हालत सुधारी नहीं गई, डूमा एस्टेब्लिश करी गई, वो भी दो सालों में उनका भी डूमा को भी जो है वो करप्ट कर दिया गया, तो कुछ खास फायदा जो है वो अक्टूबर मैनिफेस्टो से हुआ नहीं। So that means October manifesto में जो प्रॉमिस किए गए थे वो कि वो तो हाफ हार्टेड थे। That means यहां से लोगों ने ये कंक्लूजन क्रिएट किया कि 1905 में जो दंगे हुए थे, जो रेवोल्यूशन 1905 में एक माहौल बना था स्ट्राइक्स का, उनको केवल दबाने के लिए फॉर the time जो है वो एक मेजर के रूप में अक्टूबर मैनिफेस्टो को यूज किया गया, जिससे जनता मैनिपुलेट हो जाए और शांत हो जाए। और फिर उसके बाद जार ने अपनी इकॉनमी को स्टेबल किया धीरे धीरे, और 1914 तक ऐसी पोजीशन आ गई थी कि कोई खड़ा ही ना हो सके। मैंने बोला ना, इकोनॉमिकल स्टेबल, इकोनॉमी स्टेबल होती गई russia की। सो जो ऑपोजिशन है उसके पास बोलने को कुछ बचा ही नहीं, ऑपोजिशन बोल ही नहीं सकता था कि इकोनॉमी जो है वो खराब है, इकोनॉमी स्टेबल हो रही थी। लेकिन दूसरा पॉइंट यहां पर है कि ऑपोजिशन छोड़ी ही नहीं थी। उन्नीस सौ, 1905 के बाद या 1907 के बाद जितना भी, जितने भी प्रेशर ग्रुप हैं, या तो उनको अरेस्ट कर लिया गया, या तो उन्हें एग्जीक्यूट कर दिया गया, या तो उन्हें एग्जाइल कर दिया गया, देश से निकाल दिया गया। जैसे कई ज्यूज को जो है वो देश से निकाल दिया गया जो कि कम्युनिज्म की बातें कर रहे थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, so half hearted fulfilment of October manifesto 1905। Next point देखिएगा, there was no fulfilment of the promise of the of the promise of the genuine democracy. ठीक है, सो जेन्युइन डेमोक्रेसी बात लाने की बात की गई थी कि डेमोक्रेसी लेकर आएंगे और वो डेमोक्रेसी जो है वो प्रॉपर तरीके से काम करेगी क्योंकि इलेक्टेड होंगे मेंबर। तो डूमा आई तो सही 1906 में, 10 वीक में उसको हटा दिया गया, 1907 वाली को भी हटा दिया गया। So that means genuine democracy नहीं आई, इस बात का भी रोष था लोगों के मन में। Next is land reforms aimed at improving the life of peasants by making them land owners and also at bringing down food inflation that hurts the poor the most. The land reforms failed because the population of peasants grew faster than the growth in agriculture sector, which along with inefficient farming methods resulted in failure to check food inflation. अब देखिए सर्फडम में क्या था, सर्फडम वाला जो सिस्टम था ना, उसमें क्या था कि जो लॉर्ड है, भूमि एक्चुअली लॉर्ड की हुआ करती थी और जो सर्फ हुआ करते थे वो उस पर मजदूरी करते थे केवल, और उस मजदूरी के भुगतान में उन्हें रहने की जगह और खाने को खाना मिलता था। ठीक है, लेकिन जो लैंड रिफॉर्म्स लाए गए अक्टूबर मैनिफेस्टो के अकॉर्डिंग और उससे पहले से भी थे, उसके अकॉर्डिंग जो सर्फडम है उसको खत्म किया गया और जो मजदूर है, जो ले, जो किसान है, उन जो भूमि हर किसान है उनको लैंड एक्वायर करने की इजाज़त दी गई, जिससे जो है वो लैंड मतलब लैंड ओनर जो है वो डेवलप हुए काफ़ी सारे। ठीक है, और मैंने आपको बताया रशियन जो मोनार्की उसकी पॉलिसी ये थी कि ये लैंड ओनर्स बनाए जाएं और उन लैंड ओनर्स खासकर सर्बिया में, ताकि जो बल्कान वाला रीजन है उस पर russia का इन्फ्लुएंस बना रहे। तो जो लैंड ओनर्स डेवलप हों वो लैंड ओनर्स क्या करें, समय आने पर मोनार्क की सहायता करें। ठीक है, लेकिन हुआ ये कि मजदूरों की संख्या बढ़ती गई या जो किसान है उनकी संख्या बढ़ती गई और उतने लेवल, उतने बड़े लेवल पर जो है वो क्या नहीं किया जा सका, लैंड रिफॉर्म नहीं लाया जा सका। ठीक है, प्रोडक्शन को बढ़ाया नहीं जा सका, जनसंख्या में बूम आया। क्यों? क्योंकि लेट नाइनटीन सेंचुरी और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में कई सारी दवाइयों का इजाद हुआ था जिससे बहुत सारी बीमारियों का इलाज मिल गया था। ठीक है, और एवरेज लाइफ स्पैन जो है वो कुछ हद तक इंक्रीज हुआ। सो इससे और भी कई सारे कारण हैं जिससे पॉपुलेशन बूम आया। अब वो जो पॉपुलेशन बूम आया उस पॉपुलेशन को फीड करने के लिए वो एडिक्वेट ऐसे जो है वो ब-, क्या बोलते हैं उनको, एग्रीकल्चरल टूल्स या टेक्निक्स या मेथड्स अवेलेबल नहीं थे, जिससे हुआ क्या, या इन इनएफिशिएंट फार्मिंग मेथड्स से जिससे हुआ क्या, महंगाई जो है वो बढ़ गई, भुखमरी, महंगाई भी बढ़ गई और भुखमरी भी बढ़ गई, क्योंकि महंगाई बढ़ेगी तो किसानों के पास खाने को खरीदने को पैसा नहीं होगा। ठीक है, तो इससे किसान भी परेशान। Next is the welfare programme for the workers was not good enough to end all their grievances. अब वेलफेयर प्रोग्राम लाने की बात की गई थी कि वर्कर्स के हालात जो है वो सुधारे जाएंगे, तो खास कुछ सुधार वहां पर भी किया नहीं गया। Industrial unrest and strikes happened for 3 years, 1912 से 14, before the start of World War 1। अब यहां पर जो है वो ये जो इंडस्ट्रियल अनरेस्ट की बात की जाती है ना, यहां पर जो सोवियत जो लीडर्स हैं या उसके अलावा लेनिन जैसे जो लीडर्स हैं, उन्होंने कहा था, उनका पॉइंट ये था कि industrial revolution, sorry not industrial revolution, लेकिन russia में रेवोल्यूशन तो 1914 में ही आने वाला था, क्योंकि 1912 से ही, जैसा कि 1905 में इंडस्ट्रियल स्ट्राइक आई थी, उसी तरह की स्ट्राइक 1912-14 में फिर से आने लगी थी। वो तो विश्व युद्ध छिड़ गया, इस वजह से रेवोल्यूशन टल गई। ठीक है, देखिए 1905 में लेनिन, 1905 में जो रेवोल्यूशन आई थी उसको लेनिन ने कहा था कि ये ड्रेस रिहर्सल है। उस समय उसी, उस दौरान और उससे पहले से ही जो कम्युनिस्ट लीडर्स हैं वो यही बात बार-बार बोलते आए थे कि एक रेवोल्यूशन russia में आएगी जिससे मोनार्की खत्म होगी और कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम या जो, अ, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम जो है वो या, या एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो एस्टेब्लिश होगा। और एक्चुअली लेनिन या कम्युनिस्ट जो है वो एक कदम आगे बढ़ गए थे, वो कह रहे थे कि प्रोलेटरेट डिक्टेटरशिप आएगी जिसमें स्टेट की जगह ही नहीं होगी। सो यह प्रोलेटरेट डिक्टेटरशिप क्या होता है, जब मैं आपको कम्युनिज्म समझाऊंगा आगे तो वहां पर आपको डिटेल में बताऊंगा कि ये प्रोलेटरेट डिक्टेटरशिप क्या होती है। ठीक है, वैसे बेसिक बता देता हूं, प्रोलेटरेट का मतलब होता है जो वर्किंग पीजेंट्री क्लास होती है, और डिक्टेटरशिप का मतलब working peasantry class will take over the governing bodies, और वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से जो है वो गवर्नमेंट को चलाएंगे और तब राज्य का महत्व नहीं रह जाएगा। ठीक है, उसको कहा गया प्रोलेटरेट डिक्टेटरशिप। और ये कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल में भी ये बात लिखी है और कार्ल मार्क्स ने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में भी ये बात लिखी है कि इवेंचुअली होना तो यही है। अब ये 5 साल बाद आए, 10 साल बाद आए, so that means Karl Marx के जो कैपिटलिज्म के जो आइडियाज हैं उससे इन्फ्लुएंस हो रखी हैं ये बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स और खास तौर पर मेंशेविक्स। ठीक है, सो दैट मीन्स वो ये बोलते हैं कि रेवोल्यूशन तो आएगी ही आएगी, वो इनेविटेबल है। ठीक है, सो अकॉर्डिंग टू बोल्शेविक्स 12 और 14 में जो रेवोल्यूशंस हुए तो ये russian revolution होने जा रही थी, लेकिन विश्व युद्ध की वजह से टल गई russian revolution. ठीक है, so industrial unrest and strikes happened for 3 years before the start of World War 1. Next point देखिएगा। The unrest started in 1912 after a group of gold miners who were on a strike were shot at. अब ये अनरेस्ट शुरू कैसे हुआ? 1905 का अनरेस्ट शुरू हुआ था जब जार के पैलेस पर गोली चला दी गई थी मजदूरों पर। 1912 का अनरेस्ट कैसे शुरू हुआ? जब अगर आप russia का मैप देखेंगे, फिजिकल मैप, तो जो ईस्टर्न सेंट्रल और ईस्टर्न साइबेरिया वाला जो रीजन है उसके, यानी से-, अ, सेंट्रल साइबेरिया और ईस्टर्न साइबेरिया के बीच में लेना रिवर करके एक नदी है, ठीक है। सो लेना रिवर के उप-, लेना रिवर के किनारों पर जो है वो गोल्ड माइंस हैं।
तो उन गोल्ड माइंस में काम करने वाले मजदूरों ने जब अपनी बुरी हालत के खिलाफ आवाज उठाई तो उन मजदूरों पर ओपन कर दिया गया फायर। और जैसे ही उन मजदूरों पर फायर किया गया, तुरंत इस बात को मुद्दा बनाया गया। जितने भी पॉलिटिकल शक्तियां लेबर सपोर्टिंग पार्टीज थी उन सब ने जो है वो स्ट्राइक्स करवा दी और देखते ही देखते हजारों के हिसाब से जो है वो पूरे russia में स्ट्राइक्स हुई दो, 1912 से लेकर 14 तक। ठीक है। So unrest started in 1912 after a group of gold miners who were on a strike were shot at. Government repression led to an alienation of three important sections of the society with peasant worker and intelligentsia. ठीक है, अब देखिए गवर्नमेंट रिप्रेस करने लगा। अब ये स्ट्राइक्स कौन कर रहे होंगे? ये स्ट्राइक्स इन्हीं ऐसी ही खदानों में, मिल्स में काम करने वाले, ऐसी माइंस में काम करने वाले लोग, ऐसी मिल्स में काम करने वाली पीजेंट्री या लेबर्स, ठीक है, सर्फडम जो कि फंसे हुए हैं, ऐसे किसान जिनके पास भूमि नहीं है, जो कि फालतू के टैक्स दिए जा रहे हैं, वो लोग। और उसके अलावा शहरों में जो नया इंटेलिजेंशिया डेवलप हुआ है, शहरों में जो एजुकेटेड लोग हैं, जो कि पढ़ लिख कर ये बात समझ गए हैं कि ये जो डेमोक्रेसी, ये जो मोनार्कियल सिस्टम है और जो ये कैपिटलिज्म है, ये किस तरह मजदूरों को हरास कर रहा है। तो कैपिटलिज्म भले ही लाओ लेकिन लीनियंट हो, बेनेवलेंट तो हो थोड़ा, ठीक है, यानी कि राइट्स हो, कुछ हक तो हो मजदूरों के। तो दैट मीन्स जो इंटेलिजेंशिया है, यानी पढ़ने लिखने वाले लोग, यानी कि स्टूडेंट्स हो गए, टीचर्स हो गए, मिडिल क्लास लोग जो हो गए, जो कि डिपेंडेंट थे, वैसे थे तो रशियन गवर्नमेंट पर ही डिपेंडेंट, उसके अलावा पीजेंट्री वगैरह, तो इन सभी लोग, ये सब लोग कौन हो गए? ये सब लोग हो गए अब राष्ट्र के दुश्मन। जो राष्ट्र के खिलाफ बोलेगा, और राष्ट्र क्या बेसिकली जो सरकार के खिलाफ बोलेगा। राष्ट्र किससे है? राष्ट्र जनता से है, राष्ट्र सरकार से नहीं है, राष्ट्र जनता से है। और सरकार उस जनता की भलाई के लिए है, ठीक है। सो जो सर उस समय की मोनार्कियल रशियन सरकार के खिलाफ आवाज उठाई गई तो सभी सरकार के दुश्मन हो गए, और वही किया जो हर जो भी मतलब दमनकारी सरकार करती है, अरेस्ट किया गया, जेल में डाला गया, देश से निकाल दिया गया, ठीक है, अरेस्ट किया गया, एग्जाइल कर दिया गया या एग्जीक्यूट कर दिया गया। लेकिन दंगा गया था भड़क, ठीक है। The revolutionaries from among the students, teachers etcetera were either imprisoned or killed by the secret police. अब यहाँ पर सीक्रेट पुलिस जो है वो बहुत, russia की सीक्रेट पुलिस, सीक्रेट पुलिस कहने का मतलब ये कि वो सिविलियन ड्रेसेस में होते थे, वो मतलब ड्रेस में नहीं रहते थे, पता नहीं चलता था कौन पुलिस है और कौन सिविलियन है, ठीक है। Another example of brutality include, includes mass deportation of Jews from Russia अब ये जो ज्यूज है ये अपने आप को कैपिटलिस्ट के रूप में एस्टेब्लिश करना चाहते थे, अपना बैंकिंग सिस्टम लाना चाहते थे, और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कैपिटलिस्ट है russia के, जो पुरानी एरिस्टोक्रेसी है, वो इन ज्यूज से जलते थे, क्योंकि क्रिश्चियनिटी, क्योंकि russia की जो मोनार्की है वो क्या थे, वो काफ़ी, अ, क्या बोलते हैं उसको, स्टॉन्च ऑर्थोडॉक्स थे, वो कट्टर थे। कौन थे वो? कट्टर क्रिश्चियन। और भले ही शुरुआत जो है वो रिफॉर्मिस्ट से हुई हो, लेकिन कैथोलिक की चपेट में वो, कैथोलिक चर्च की चपेट में वो आ ही रखे थे। और जो ज्यूज थे उनका एंटायरली धर्म अलग था, वो ओल्ड टेस्टामेंट पर चलते थे। तो ये एक पुराना कल्चरल कॉन्फ्लिक्ट तो है ही, रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट तो है ही। सो ज्यूज को लेकर एक अलग से सेशन, और खास तौर पर जब वर्ल्ड वॉर टू कराऊँगा तो वहां पर ज्यूज के बारे में आपको बताऊंगा कि किस तरह उनको अरेबियन रीजन से खदेड़ा गया, फिर russia से खदेड़ा गया, फिर पोलैंड से खदेड़ा गया, ठीक है। सो ऐसा ज्यूज के साथ क्यों हो रहा है, और फिर उन्होंने ही कैसे पूरी दुनिया का इकोनॉमिक सिस्टम रचा हुआ है। अब पूरी की पूरी दुनिया पर उन्हीं ज्यूज का इकोनॉमिक सिस्टम है, ठीक है। खैर, Another example of brutality includes mass deportation of Jews from Russia. Thus, many sections became anti-Tsar by 1917. So, जो पहले प्रो-जार हमें नजर आ रहे थे, अब बहुत सारा सेक्शन जो है वो एंटी-जार था, जिसमें लेबर्स हैं, पीजेंट्स हैं, टीचर्स हैं, यानी इंटेलिजेंशिया है, स्टूडेंट्स हैं, वर्किंग क्लास लोग हैं, और अब ज्यूज एज अ कम्युनिटी भी जुड़ गई, ठीक है। रेवोल्यूशनरी पार्टीज ज्वाइंट हैंड्स। अब नेक्स्ट चीज ये है कि रे-, 1912 के बाद रेवोल्यूशनरी पार्टीज आपस में जुड़ गई, ऑपोजिशन जो है वो एक साथ खड़ा हो गया। बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स और सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी पार्टी जो है वो एक साथ खड़ी हो गई। Revolutionary parties joined hands after 1912 and this led to decrease in disunity among the sections of opposition witnessed earlier. Bolsheviks, Mensheviks and Social Revolutionaries Party, the three main groups came together and at least temporarily resolved their differences to become united in their opposition to Tsar. ठीक है, अब बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स और सोशल पार्टी तीनों जो हैं वो जार के ऑपोजिशन में हैं, लेकिन तीनों के अपने अलग-अलग जो है वो एजेंडाज हैं। भले ही बोल्शेविक्स और मेंशेविक्स एक ही ग्रुप से निकले हों। 1903 में उनकी जो, अ, मतलब लेबर पार्टी थी, आगे मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट टॉपिक में उसका नाम और उसके बारे में पूरा डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। वहां से बोल्शेविक्स और मेंशेविक्स निकले हैं। अब ये बोल्शेविक्स और मेंशेविक का मतलब क्या होता है? बोल्शेविक का मतलब होता है मेजॉरिटी इन रशियन और मेंशेविक का मतलब होता है माइनॉरिटी।
ठीक है, जो मेंशेविक्स हैं वो कट्टर मार्क्सिस्ट थे। जो मेंशेविक हैं वो मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी पर चल रहे थे कि कैपिटलिज्म को हटना ही पड़ेगा और प्रोलेटरेट डिक्टेटरशिप आकर ही रहेगी। ठीक है, और वहीं पर ही बोल्शेविक्स जो है वो मॉडरेट मार्क्सिस्ट मार्क्सिस्ट थे। यानी मार्क्सिज्म तो वो मान रहे थे, कम्युनिज्म वो चाहते थे, लेकिन उस लेवल का कम्युनिज्म नहीं जो कार्ल मार्क्स लाना चाहते थे। ठीक है, क्योंकि जो बोल्शेविक्स है वो भली भांति समझते थे कि यूरोप में बैठे बैठे जो कार्ल मार्क्स ने डेफिनेशंस प्रोवाइड करी हैं किसकी, कम्युनिज्म की, वो russia पर लागू नहीं होगी। तो russia के हिसाब से मतलब जो प्रैक्टिकल है, लाइक ऑटो वॉन बिस्मार्क की रियल पॉलिटिक थी, वेल्ट पॉलिटिक थी, जो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स है, जो प्रैक्टिकली अप्लाई किया जा सके। खैर आगे उसको समझेंगे हम, ठीक है, जब सोवियत एस्टेब्लिश होगा। सो खैर बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स और social demo social revolutionary party, यहाँ तो आप समझ ही गए सोशलिस्ट पार्टी है, सोशलिस्टिक आइडियोलॉजीज है इनके। उसके अलावा सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट आइडियोलॉजीज आपस में जुड़ जाती हैं और एक यूनाइटेड फ्रंट खड़ा कर देती हैं किसके खिलाफ, जार के खिलाफ। और जब 1917 में जार कमजोर हो जाते हैं तो जार की जगह लेने के लिए लेनिन जो है वो उठ खड़े होते हैं। लेकिन लेनिन को तो 1912 के बाद ही डिपोर्ट कर दिया गया, उससे पहले से ही लेनिन को तो अरेस्ट करने के चक्कर में थे ही जार या उनकी जो है वो सरकार या उनकी सीक्रेट पुलिस। लास्ट देखिएगा आज का हमारा point, royal family lost credibility due to number of scandals. अब देखिए रॉयल फैमिली की क्रेडिबिलिटी चली गई थी, क्यों? पहली बात तो जार निकोलस सेकंड ने जो युद्ध की जिम्मेदारी है वो अपने हाथ में उठा ली थी, जिसके तहत उन्होंने लाखों सैनिकों को मरवा दिया था। जार से इन्फ्लेशन नहीं संभल रहा था, जार से युद्ध जीता नहीं जा रहा था, एक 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 करके जो है वो जर्मन से बैटल हारते जा रहे थे। ठीक है, इकोनॉमिक क्राइसिस फैला हुआ था, दंगे फैल गए थे russia में। और दूसरी तरफ अलेक्जेंड्रा जो है वो सेंट पीटर्सबर्ग में माहौल खराब था वहां पे। ठीक है, जो रासपुतिन है उसके चक्कर में पूरा करप्ट हो गया था पूरा का पूरा रॉयल फैमिली और रॉयल कोर्ट। वहां पर जो है वो अपनी रासलीलाएं अलग चल रही हैं। ठीक है, काफी सारे स्कैंडल्स हुए, वो रासलीलाएं हैं वो स्कैंडल्स। ठीक है, उन स्कैंडल्स के चलते रॉयल फैमिली पर यह धक्का लगा कि आप लोग यहाँ पर भोग विलास में पड़े हुए हैं और जनता जो है वो लाखों के हिसाब से मर गई है हमारी russia की, और आप लोगों को शर्म नहीं है बिल्कुल भी, शक्ति से उतर जाइए आप लोग। सो मैंने आपको इस सेशन की शुरुआत में बोला था कि जार की शक्ति उसकी सेना है, जब जार की सेना ही उसके खिलाफ हो जाएगी तो जार शक्ति से उतर जाएगा। सो जो जार की जो जो जार की डूमा है, जो जार जार की जो लेजिस्लेचर थी, उन्होंने सेना से जो है वो बात करी कि आपको युद्ध खत्म करना है, हम आपको युद्ध युद्ध से हटाएंगे, टेंशन ना लो। उन्होंने अन्य जो है वो जितने प्रेशर ग्रुप्स हैं उनसे बात करी कि हमें जार को हटाना है, हम हटाएंगे। दैट मीन्स एक कॉन्स्पिरेसी हुई जार के खिलाफ।
एक कॉन्स्पिरेसी हुई जार की ही खुद की लेजिस्लेचर ने, जार की ही खुद के चुने हुए मिनिस्टर्स ने, डूमा ने जार के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी की और जार को शक्ति से उतार गया, उतार दिया गया। खैर ये कॉन्स्पिरेसी, ये पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है ये कल समझाऊँगा, कल के टॉपिक में, ठीक है, यानी russian revolution के पार्ट टू में। आज केवल मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दिया russian revolution का, ठीक है। So royal family lost credibility due to number of scandals. Example, there was a controversy on whether the Tsar was behind the execution of reformist prime minister Stolypin. अब स्टोलिपिन जो है वो रिफॉर्मिस्ट प्राइम मिनिस्टर थे। 1907 में जो तीसरी डूमा एस्टेब्लिश हुई थी ना, उसके प्राइम मिनिस्टर चूज किए गए थे स्टोलिपिन। और स्टोलिपिन ने भले ही हजारों के हिसाब से लोगों को मरवाया हो, लेकिन मजदूरों की भलाई के लिए काफी काम कर रहे थे। तो दैट मीन्स लिबरल, लिबरल विचार के थे और थोड़ा सा लिबरल जो है वो माहौल क्रिएट कर रहे थे। लेकिन यहाँ पर ध्यान यह रखना है कि स्टोलिपिन की जो पॉलिसीज थी वो मोनार्की को स्टेबलाइज कर रही थी। मैंने बोला ना 1907 के बाद 1914 तक russia की इकोनॉमी जो है वो रिजेनुवेट हुई थी। वो russia की इकोनॉमी को रिजेनुवेट करने के पीछे स्टोलिपिन का बहुत गहरा हाथ था। लेकिन स्टोलिपिन की बढ़ती हुई prosperity, not prosperity but popularity से अन्य नोबल जल गए और उन्होंने जो है वो कॉन्स्पिरेसी करी और स्टोलिपिन को असैसिनेट करवा दिया। बाद में ये बात सामने आई कि एक, अ, वैसे बेसिकली कीव नाम की एक जगह है जो प्रेजेंट डे यूक्रेन है, वहां पर ओपरा हाउस था, वहां पर एक जो है वो परफॉर्मेंस चल रही थी ओपरा की, उसमें जो है वो एक गाला चल रहा था। उस गाला के दौरान जार निकोलस मौजूद थे, डांसिंग वगैरह चल रही थी और बीच में उठ के एक व्यक्ति ने उनको शॉट कर दिया पॉइंट ब्लैंक और उनकी मृत्यु हो गई। इस पर निकोलस पर जो है वो इल्जाम लगा कि इन्हें पता था, क्योंकि निकोलस और उनके साथ जो फार राइट के जितने भी मेंबर्स हैं जो कि नहीं चाहते थे एक लिबरल सरकार, उनकी वजह से स्टोलिपिन की मृत्यु हुई, ठीक है। और ये बात आज भी इतिहासकारों के बीच में जो है वो एक डिबेट का कारण है कि क्या स्टोलिपिन को जार निकोलस ने मरवाया, क्या उनको इस बात की खबर थी। तो एक साइड कहती है कि जार निकोलस और उनके जो भी फार राइट के जो चाहते थे कि मोनार्की बनी रहे, उनको थ्रेट था स्टोलिपिन से। और दूसरी साइड इतिहासकार ये भी कहते हैं कि स्टोलिपिन इस तरह के रिफॉर्म्स लेकर आ रहे थे जिससे रशियन मोनार्की ही स्टेबल हो रही थी। सो दैट मीन्स अगर जार का हाथ है स्टोलिपिन को मरवाने में, तो यहां पर जार की बहुत बड़ी मूर्खता है। उसने बहुत अपना, अपना सबसे बेहतरीन बंदा मरवा दिया, क्योंकि 1911 के बाद जो है वो माहौल बिगड़ा है फिर यूरोप russia में, ठीक है। Now also it was alleged that a priest who used to help the sick child of Tsar, Rasputin की बात हो रही है, had become the important in decision taken by the Tsar. ठीक है, तो जार की काउंसिल में एक प्रीस्ट जो कि अपने आप को होली मैन और मैजिकल शक्तियों का धारक बताता था, वो जार के ऊपर हावी हो गया था डिसीजन मेकिंग पर। उसने कहा था कि युद्ध में अगर तुम उतरोगे तो बर्बाद हो जाओगे, जैसे मैं बता रहा हूं वैसे वैसे करते रहो तो बच जाओगे। समझ रहे हैं, वही डर का खेल। उसने उसने पु, पु, क्या बोलते हैं, निकोलस सेकंड को कहा रासपुतिन ने कि अगर युद्ध में उतरोगे तो बर्बाद हो जाएगा हो जाएगा पूरा russia, और अगर मैं जैसा कहता हूं ऐसा करते रहे तो युद्ध तुम जीत जाओगे। तो काफी इन्फ्लुएंस था। अलेक्जेंड्रा तो काफी इंप्रेस थी उससे। अलेक्जेंड्रा के बच्चे को वो बचा लेता था बार बार, तो अलेक्जेंड्रा तो सब कुछ देने को तैयार थी। ठीक है, सो अलेक्जेंड्रा ने इग्नोर किया कि किस तरह रासपुटिन सभी रॉयल जितने भी नोबिलिटी है उनको ओवर शेडो ओवर पावर कर रहा है और किस तरह के स्कैंडल्स हो रहे हैं जितनी भी रॉयल लेडीज हैं सेंट पीटर्सबर्ग की उनके साथ। ठीक है, रासपुतिन रासलीलाएं मचा रहा है, तो इस सबको इग्नोर किया गया अलेक्जेंड्रा द्वारा। तो ये काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं, आगे हम आगे आने वाले सेशंस में, अगले ही सेशन में इन सारी चीज़ों को डिटेल में फिर से डिस्कस करेंगे। ठीक है, सो आज के सेशन को मैं यहाँ कर रहा हूँ खत्म। आज हमने russian revolution का बैकग्राउंड उठाया, जिसमें हमने समझा 1905 से लेकर 1917 तक का russia में क्या माहौल है, जिसमें हमने 1905 की रेवोल्यूशन और 1912-14 की रेवोल्यूशन को समझा, जिससे हमें एक बैकग्राउंड पता चला कि ये पॉलिटिकल सिनेरियो जो है वो russia में है। निकोलस सेकंड जो है वो इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज करना चाहता है यूरोप को, नॉट यूरोप लेकिन russia को, लेकिन russia में ऑपोजिशन उठ खड़ा हुआ है जो कि उस लेवल का इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, उस लेवल का ऑपरेशन जो है वो पीजेंट्स पर नहीं करने दे रहा, जिससे अक्टूबर मैनिफेस्टो जो है वो लाना पड़ा जार को और डूमा एस्टेब्लिश करनी पड़ी। फिर डूमा को किस तरह जो है वो हटाया गया जार के द्वारा, फिर दो डूमा के पूरे पूरे टेन्योर चले, फिर विश्व युद्ध में जार उतरा और विश्व युद्ध तो हमने पूरा पढ़ ही लिया है। ठीक है, तो वहां से आप कनेक्ट कर लेंगे अपने आज के सेशन को। सो आई होप आपको आज का सेशन समझने में मजा आया होगा। ठीक है, सेशन अच्छा लगा, बुरा लगा, क्या बात सही लगी, क्या बात गलत लगी, कमेंट के माध्यम से आप मुझे ज़रूर बताएंगे और आगे आने वाले सेशन के साथ आप जुड़े रहेंगे। और एज वेल अगर आपने पिछले सेशंस अभी तक नहीं देखे हैं, so make sure you watch all those previous sessions. Study IQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। And make sure you watch all those previous sessions. First world war के जो पांच पार्ट करवाए उनको थॉरली फॉलो करो, तभी russian revolution डीपली समझ आएगा। उसके अलावा उससे पहले के टॉपिक्स भी आपको फॉलो करना है, जो सवाल पूछ रहा हूँ उनको कमेंट में जवाब देना है और अपना फीडबैक मुझे आपको ज़रूर प्रोवाइड करना है। ठीक है, सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ। मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। मेरा नाम है विशाल चौहान। तब तक अपने लिए, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care.